Hello friends, you are most welcome, let's crack UPSC CSE GS with us. दोस्तों आप सभी लोग का इस चैनल में स्वागत है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि हम लोग का जो टॉपिक है subject verb agreement चल रहा है, तो इसमें हम लोग कॉन्सेप्ट सीखेंगे। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, न्यू क्वेश्चन हैं, डाउट क्लियरिंग सेशन है, सप्लाई द मिसिंग वर्ड है, करेक्शन है और क्विजेज है। मतलब एग्जाम में जितने पैटर्न पर इसमें से क्वेश्चन पूछा जाता सभी हम लोग करेंगे। तो टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है, सभी बच्चे एंड तक कनेक्टेड रहेंगे इस। और इसके पहले कि मैं अपने बारे में बताऊं, आप लोग अपने सभी ग्रुप में शेयर कर दो, सभी बच्चे आ जाते हैं, फिर हम लोग क्लास को स्टार्ट कर लेते हैं। This is me Ghanshyam Singh and my teaching experience is more than 25 year दोस्त। और मेरा जो कोड है ये S P G H A N है। जब भी आप Unacademy का ऐप इंस्टॉल करो तो ये कोड आप जरूर यूज करें ताकि आप मेरी भी क्लास फ्री देख पाओ और अदर एजुकेटर की क्लासेज भी गाइज आप फ्री देख पाओ। और गाइज मैंने 2 लाख से ज़्यादा स्टूडेंट को कहाँ पर दिल्ली मुखर्जी नगर में मैंने पढ़ाया है और मेरे बहुत से बच्चे वेरियस एग्जामिनेशन में सेलेक्टेड हैं। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि Unacademy का लर्निंग ऐप है। तो गाइज अगर आपने ऐप इंस्टॉल नहीं किया तो ऐप इंस्टॉल कर लीजिए और मेरा कोड S P G H A N ये आप ज़रूर यूज करें, क्योंकि इससे मेरा भी आप फ्री लाइव क्लास देख पाएंगे और अदर एजुकेटर का भी देख पाएंगे। अब गाइज अगर आपने ऐप इंस्टॉल कर लिया तो आपको कुछ फ्री लाइव क्लासेज मिलती हैं, बट अगर आपने Subscription लिया तब आपको क्या मिलेगा, व्हाट यू विल गेट. आपको डेली लाइव क्लासेज मिलेगी, कौन सी पेड वाली जो फ्री से बहुत अच्छी होती है। इसमें every third session doubt clearing session होता है। स्ट्रक्चर कोर्सेज होंगे, आपके कोर्स को इस तरह स्ट्रक्चर किया जाएगा ताकि प्री, मेंस, ऑप्शनल, इंटरव्यू ये सभी आप अच्छा प्रिपेयर कर पाएँ और एग्जाम में आप 100% डन कर पाएँ। लाइव टेस्ट एंड क्विजेस से आपकी रैंकिंग पता चलती है और फिर हम लोग इंप्रूवमेंट में लग जाते हैं, फिर, फिर टेस्ट होगा, फिर रैंकिंग होगी, फिर इंप्रूवमेंट होगा, तो स्लोली पता आप सिलेक्शन की तरफ बढ़ते हो। Unlimited Access क्या है, एक बार आपने Subscription लिया, इसमें प्री, मेंस, इंटरव्यू ये सारी चीज़ें इंक्लूड हैं। इसके साथ साथ आपको क्या मिलेगा कि you can prepare with top educator of India. India के जो टॉप एजुकेटर जैसे मुलल पटेल जी हैं, रोमन सैनी जी हैं और भी टॉप एजुकेटर Unacademy पर गाइज पढ़ा रहे हैं, तो यहाँ से आप इनसे पढ़ सकते हैं। लेकिन आप जानते हैं कि अगर आप टॉप एजुकेटर से पढ़ेंगे तो आप टॉप रैंकर्स बन सकते हैं, आप अपना सिलेक्शन डन कर सकते हैं। लेकिन इसके लिए आपको गाइज Subscription लेना पड़ता है। तो Subscription लेने के दो तरीके का, एक तो प्लस है, तो प्लस में जो 12 मंथ की फ़ी है ये, अ, 44,550 रुपीज़ है। 24 मंथ की जो फ़ी है 64,800 का। ये मेरा कोड Ghanshyam आप ज़रूर यूज करें ताकि आपको 10% का डिस्काउंट भी मिले और साथ ही साथ आप मुझसे डायरेक्टली जुड़ पाएँ तो मेरा जो 27 ईयर्स का एक्सपीरियंस है आपके सिलेक्शन में बहुत ज़्यादा हेल्प कर पाएगा। सेकंड आप देख पा रहे हैं कि गाइज आइकॉनिक है, तो गाइज आइकॉनिक Subscription बेटर है किससे, प्लस से। क्यों? बिकॉज इसमें आपको एक आइकॉनिक टीम मिलती है। इस टीम के जो मेंबर हैं ऑलरेडी क्या है वो, वो टॉप रैंकर्स रह चुके हैं, कुछ मेंबर इसके टॉप रैंकर्स रह चुके हैं, कुछ मेंबर गाइज क्या है क्वालिफाइड है, और कुछ मेंबर क्या है इसमें जो subject है इसमें बहुत एक्सपर्ट हैं।
अब आप समझिए कि ये आपके साथ ट्वेंटी फोर इंटू सेवन काम करने वाले हैं। आप सोचिए कि अगर आप आइकॉनिक Subscription लेते हैं तो आप अपना प्रिपरेशन किसके साथ स्टार्ट करते हैं, जो टॉप रैंकर्स हैं, जो क्वालिफाइड है, जो subject में एक्सपर्ट है। तो इस इनके साथ जुड़ने से पता आप भी टॉप रैंकर्स बन सकते हो, आप भी क्वालिफाई कर सकते हो, आपके क्वालिफाई करने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। थर्ड क्या है कि आप फर्स्ट अटैम्प्ट में भी क्रैक कर सकते हो। और फोर्थ, आप अपना टू से थ्री ईयर्स जो बिगनिंग में वेस्ट हो जाता है, जो पता नहीं चलता है, यह आप सेव कर सकते हो। जो सिलेक्शन दो से तीन साल बाद होने वाला वो पहले हो सकता है, लेकिन इसके लिए आपको आइकॉनिक Subscription लेना पड़ता है। इसकी ट्वेल्व मंथ की फ़ी कितनी है, sixty two thousand five hundred fifty rupees guys. Twenty four month की कितनी है, ninety six thousand three hundred है। थर्टी सिक्स मंथ की कितनी है, one lakh twenty six thousand nine hundred guys. अगर आपके पास दो से ज़्यादा अटैम्प्ट हो तो आप थ्री ईयर्स का लीजिए, थर्टी सिक्स मंथ का, और अगर दो अटैम्प्ट हो तो आप ट्वेंटी फोर मंथ का Subscription जरूर लें गाइज। और मेरा कोड Ghanshyam आप ज़रूर यूज करें ताकि मुझसे आप डायरेक्टली जुड़ पाएँ, और जो मेरा ट्वेंटी सेवन ईयर्स का एक्सपीरियंस है ये आपको बहुत बेनिफिट दे सके एग्जाम में गाइज। तो सिलेक्शन डन है। तो अगर आप सी एस सी को लेकर बहुत ही एकदम डिटरमाइंड है, मुझे क्रैक करना है, तो आइकॉनिक Subscription जरूर लें और मेरा कोड Ghanshyam जरूर यूज करें। यहाँ हम गाइस देख पा रहे हैं कि ऑप्शनल Subject का Subscription अलग से लेना पड़ता है, जिसकी ट्वेल्व मंथ की गाइस फी कितनी है, twenty four thousand seven hundred fifty rupees है। ये मेरा कोड आप Ghanshyam जरूर यूज करें। यहाँ आप देख पा रहे हैं कि टू थाउजेंड ट्वेंटी वन के लिए बैच स्टार्ट है, टू थाउजेंड ट्वेंटी टू का भी बैच स्टार्ट है। Compulsory English Mains का पेड क्लास का ये बैच स्टार्ट होने वाला गाइस। तो अगर आप पेड क्लास में हंड्रेड परसेंट गारंटी वाली इंग्लिश पढ़ना चाहते हैं मुझसे, तो Ghanshyam कोड का गाइस यूज करिए, टेन परसेंट का डिस्काउंट, नया बैच और बिल्कुल हंड्रेड परसेंट गारंटी वाली इंग्लिश आप मुझसे पढ़ सकते हैं। अच्छा गाइस, अब यहाँ से हम लोग टॉपिक को स्टार्ट कर देते गए। टॉपिक हम लोग का जो है subject verb agreement, कर्ता और क्रिया के बीच संबंध। तो देखिए गाइस, दो ही सिंपल फार्मूले चलते हैं कि अगर हमारा subject क्या है, सिंगुलर है, तो फिर वर्ब क्या होगी, सिंगुलर होनी चाहिए। For example, Ghanshyam Singh sir is one of the best teacher, ठीक है। तो Ghanshyam Singh सर ये subject हो गया, सिंगुलर है, ये वर्ब भी हमारी सिंगुलर है, सेंटेंस हमारा राइट है। सेकेंड क्या कॉन्सेप्ट है कि प्लूरल अगर subject है तो फिर वर्ब प्लूरल होगी। Example, neither he nor his friends और neither he nor his friends guys are calling me. Okay, here we can say calling me, calling me. अब here you can say, तो नीदर नॉर से जब सिंगुलर और प्लूरल Subject जुड़ते हैं तो फिर तो ये Subject जो होगा इतना बड़ा ये प्लूरल होगा, तो इसके लिए जो वर्ब होगी गाइज, इसके लिए जो वर्ब होगी आर कॉलिंग, आर कॉलिंग, ये भी प्लूरल होगी, तो ये सेंटेंस भी ठीक है। तो अब जो ऊपर जो रूल है इससे ये पता चलता है कि अगर कर्ता एक वचन है, सिंगुलर नंबर है, तो वर्ब भी सिंगुलर होगी, और अगर Subject प्लूरल है तो वर्ब भी प्लूरल होगी। लेकिन इसी को समझना किस परिस्थिति में, किस कंडीशन में कौन सा Subject सिंगुलर है और कौन सा प्लूरल है, उसके अकॉर्डिंग हम लोग वर्ब का यूज़ करेंगे। अब गाइस यहाँ पे ये एक क्वेश्चन लेते हैं।
सॉरी, स्टार्ट करिए। क्या करेंगे, I will go, I will go to studio part A and will take my live classes. Part C है no error, part D guys किस पार्ट में एरर है स्पॉट करिए। अगर आपको लगता है कि नो एरर है तो your option will be D, और but you think there is error in any part, pick that particular part. Yes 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 yes, अरे guys yes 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 yes. अच्छा बी पार्ट में चलिए एक कॉन्सेप्ट लेते हैं गाइस। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे कॉन्सेप्ट है गाइस, यदि दो या दो से अधिक उपवाक्य क्लाज कंजंक्शन एंड से जुड़े हों, ठीक है, तथा सभी एक ही टेंस के हों, जितने भी क्लाजेज हैं सेम टेंस के हों, तो एंड से पहले वाले उपवाक्यों में क्लाजेज में हेल्पिंग वर्ब तथा मेन वर्ब दोनों का प्रयोग होता है टेंस मॉडल के अकॉर्डिंग। बट एंड के बाद वाला जो क्लाज होगा उसमें केवल मेन वर्ब का ही प्रयोग किया जाएगा, तो किसका नहीं, हेल्पिंग नहीं आएगी। For example, for example I will get at five A M and will go for morning walk. Guys पता है ये दोनों एक ही टेंस है। देखिए एंड के पहले, एंड के पहले भी यहाँ सिंपल फ्यूचर है, एंड के बाद भी सिंपल फ्यूचर हो रही है। तो फिर जब कंजंक्शन एंड से दो दो टेंस कंबाइन करेंगे और सबका टेंस एक ही हो, तो पहले टेंस में हेल्पिंग और मेन ये दोनों आएगी। टेंस के अकॉर्डिंग हेल्पिंग और मेन दोनों आएगी, बट जो एंड के बाद आएगा, एंड के बाद यहाँ पे क्या होगा, हेल्पिंग वर्ब मिसिंग होगी गाइस। मेन वर्ब तो आएगी, मेन वर्ब आएगी, बट हेल्पिंग क्या होगी, मिसिंग होगी। यहाँ पे आ गई थी ये सेंटेंस गाइस क्या है, कमेंट बॉक्स में बताइए ये सेंटेंस क्या है, राइट और रॉन्ग, कमेंट बॉक्स में गाइस ये सेंटेंस बताए रॉन्ग है। सेकंड देखिए, I will get, I will get, here guys preposition, I will get up, I will get up at five and and go for morning walk. Guys ये ठीक है, ये ठीक। देखिए एंड से दो दो टेंस कंबाइन कर रहे हैं, ठीक है। ये दोनों ये क्या करें कि I will get up at five A M, I will and will go for morning, तो यहाँ विल हिडन गाइस, ये छिपा रहेगा, लेकिन अगर आपने लिख दिया तो रॉन्ग। तो ये जब दोनों टेंस, दोनों गाइस ये दो एंड से दो दो सेंटेंस ऐड हो रहे हैं, कंबाइन हो रहे हैं, और दोनों के टेंस क्या हैं, एक ही हैं। तो जब दोनों के टेंस एक ही हैं तो फिर एक में तो हेल्पिंग, फर्स्ट वाले में कंजंक्शन एंड के जो पहले वाला टेंस होगा इसमें हेल्पिंग वर्ब प्लस मेन ये दोनों मेंटेन होगा, बट इसके बाद केवल मेन वर्ब आएगा, हेल्पिंग मिसिंग होगा। तो ये सेंटेंस क्या होगा, ये राइट होगा गाइस। क्लियर हो गया कॉन्सेप्ट गाइस? अगर कॉन्सेप्ट क्लियर है तो फिर जी वाई टाइप करिए Ghanshyam Singh yes.
कॉन्सेप्ट क्लियर है तो जी वाई टाइप करिए Ghanshyam Singh यस, और अगर क्लियर नहीं है जी एन टाइप करिए Ghanshyam Singh नो, बिकॉज यहाँ से क्वेश्चन है। और ये चीज़ें तो आप पता है, आप जब एस्से राइटिंग करोगे, प्रेसी writing, comprehension, even grammar part, तब भी, भी मेंटेन करना पड़ेगा। ये तो हर जगह एस्से में तो हर जगह ये मेंटेन होगा गाइज। तो अगर आपका क्लियर है तो जी वाई टाइप करिए Ghanshyam Singh यस, नहीं क्लियर है जी एन टाइप करिए Ghanshyam Singh नो। और गाइज एक बात और, सभी बच्चे सेशन को, सभी बच्चे सेशन को लाइक और शेयर जरूर कर देंगे। जिन लोगों ने नहीं किया है सभी लोग सेशन को लाइक और शेयर कर देंगे। और पीडीएफ के लिए ये नंबर गाइज मैं दे दे रहा हूँ nine six two five eight triple one two five, ठीक है। इस नंबर पर ये व्हाट्सअप नंबर, यहाँ पे आप कॉल भी कर सकते हैं कोई डाउट है। और यहाँ पे पीडीएफ भी अवेलेबल है। पीडीएफ के लिए let's crack UPSC CSE Hindi Telegram group भी है और इंग्लिश विद Ghanshyam सर यह भी टेलीग्राम ग्रुप है, यहाँ पर भी पीडीएफ अवेलेबल है। और गाइस इस पर जो nine six two five eight triple one two five, इस पर बॉयज और गर्ल्स के ग्रुप, ग्रुप बिल्कुल सेपरेट है। अपना नेम बताइए, जेंडर बताइए, अपने पार्टिकुलर ग्रुप में जाइए और स्टडी करते रहिए। यहाँ क्लास की नोटिफिकेशन, छोटे मोटे डाउट्स, द हिंदू की वोकेबुलरी, करंट अफेयर, ये सारी चीज़ें ग्रुप में मिलती रहती गाइस। ये क्लियर हो गया, बहुत सिंपल है। देखिए एक बार मैं और एक्सप्लेन कर दूंगा क्या है। अगर कंजंक्शन एंड से, कंजंक्शन एंड से दो दो सेंटेंस जुड़ते हैं और दोनों सेंटेंस का टेंस अगर सेम है तो जो फर्स्ट टेंस है इसमें तो हेल्पिंग और मेन वर्ब दोनों आएगी, हेल्पिंग और मेन ये दोनों आएगी, लेकिन जो सेकेंड है इसमें सिर्फ मेन आएगी, हेल्पिंग मिसिंग होगी, तब आपका सेंटेंस राइट होगा। अब क्लियर हुआ गाइस? क्लियर हुआ तो जी वाई Ghanshyam Singh एस, और अगर क्लियर नहीं जी एन Ghanshyam Singh नो। मतलब दोनों टेंस में अगर एक ही टेंस है कंजंक्शन एंड के बाद भी, तो बार बार हेल्पिंग वर्ब का रिपीटिशन नहीं होगा। कम टू द your question, ये क्वेश्चन गई क्या करें, I I go to studio and will take my live classes. गई ये इसमें क्या कहा गया कि ये कंजंक्शन एंड, ठीक है, यहाँ क्या हो गया सिंपल फ्यूचर हो गया, और यहाँ भी सेम टेंस है। जब सेम टेंस होगा तो फिर ये हेल्पिंग वर्ब मिसिंग हो गया है, तो आपको पता है बी पार्ट में एरर है। <clears throat> सॉरी, अगर हमको एरर पार्ट देखना हो तो बी है। और गाइज मेंस की आंसर राइटिंग हो जाए, सभी बच्चे मेंस की आंसर राइटिंग करिए कमेंट बॉक्स में। यस यस यस, स्टार्ट करिए गाइज। हाँ बिल्कुल, ये विल को क्या करेंगे, रिमूव कर देंगे गाइज। विल को क्या करेंगे, विल को हम लोग कर देंगे रिमूव, फिर हमारा हो जाएगा सही। क्लियर हो गया, डन है क्वेश्चन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लीजिए। यहाँ पे गाइस क्या है, I am teaching, I am teaching part A and I am writing in the live class, part C है, नो एरर पार्ट डी है। अब तो बहुत ईजी है, अब तो बहुत ईजी है guys, you can do it. अब तो आप कर सकते हो ना, come on start. Yes yes yes. अगर आपको लगता है no error then your part will be D. Yes guys, I have started your time, मैंने आपकी टाइम स्टार्ट कर दी है। Yes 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 yes.
बी पार्ट, बी पार्ट, ठीक है गाइज, बिल्कुल आपका आंसर बिल्कुल सही है, पार्ट बी में एरर है। एक बार मेंस की आंसर राइटिंग हो जाए तो, मेंस की आंसर राइटिंग हो जाए। यस यस यस, मैं भी आपके सामने लिख रहा हूँ गाइज, मैं भी आपके साथ ही लिख रहा हूँ। चलिए, लेकिन मेरा आप लोग देखिए मत। चलिए गाइज, मैंने लिख दिया क्या, मैंने लिख दिया कि रिमूव I am, I am को क्या करिए, रिमूव कर दिया, बिकॉज क्या हो रहा है गाइज देख रहे हैं, आई एम टीचिंग, ये कंजंक्शन एंड है, कंजंक्शन एंड है, एक सेंटेंस आई एम टीचिंग है और एक सेंटेंस है आई एम राइटिंग, दोनों के टेंसेस सेम है। तो फर्स्ट में, फर्स्ट में अकॉर्डिंग टू टेंस हेल्पिंग और मेन दोनों आएगी, बट सेकंड में क्या आएगी, ओनली मेन वर्ब आनी चाहिए, क्या नहीं, हेल्पिंग नहीं। तो फिर बी में एरर है, आई एम को रिमूव कर देंगे, ये राइट हो जाएगा। डन है क्वेश्चन, क्लियर है तो जी वाई Ghanshyam Singh यस, नहीं क्लियर है तो G N Ghanshyam Singh no, comment box में yes guys, yes yes yes. अरे डन है, बहुत सिंपल हो गया, मैंने कॉन्सेप्ट कराया ना अभी गाइज। नेक्स्ट क्वेश्चन लीजिए, मैं आपकी टाइमिंग भी स्टार्ट कर देता हूँ गाइज। क्या लिखा है, I am studying, I am studying part A and I am making notes in the live class. Part C है, नो एरर, पार्ट डी है। बहुत सिंपल है, हंड्रेड परसेंट हम लोग, हम लोग एग्जाम में इसको हंड्रेड परसेंट कर सकते हैं। और ध्यान देंगे, एस से राइटिंग करेंगे आप, प्रेसी राइटिंग करेंगे, कंप्रीहेंशन, इवन ग्रामर पार्ट को जब डिस्क्राइब करेंगे तो एक ही टेंस अगर है गाइज, कंजंक्शन के पहले और बाद में सेम टेंस है, तो आपको पता है क्या मिसिंग होना चाहिए या क्या यूज नहीं होगा गाइज। बिल्कुल आपका आंसर सही है, बी पार्ट में एरर है। मेंस की आंसर राइटिंग के लिए क्या कर देंगे गाइज, मेंस की आंसर राइटिंग के लिए क्या कर देंगे कमेंट बॉक्स में, रिमूव व्हाट, रिमूव एम, मतलब एम को आपको क्या कर देना पड़ेगा, रिमूव कर देना पड़ेगा, बिकॉज एंड के पहले भी प्रेजेंट कंटिन्यूअस है और एंड के बाद भी प्रेजेंट कंटिन्यूअस है। तो पहले वाले में गाइज ये जो फर्स्ट है एंड के पहले बिफोर कंजंक्शन एंड, यहाँ हेल्पिंग और मेन ये दोनों राइट है, ये लगेगा, बट कंजंक्शन एंड के बाद, एंड के बाद ये आपको हेल्पिंग क्या करना होगा, मिसिंग करना होगा, ओनली मेन वर्ब का यूज होगा। ये कब होगा, जब कंजंक्शन एंड के पहले और एंड के बाद दोनों टेंसेज क्या हों, दोनों टेंसेज सेम हो, एक ही हो, तब होगा। क्लियर, डन गाइस। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लीजिए, मैं आपकी टाइमिंग स्टार्ट कर देता हूँ गाइस। क्या लिखा है, his assistants have part A and still doing part B excellent work for the organisation, part C है, नो एरर, पार्ट डी है गाइस। चलिए स्टार्ट करिए। Yes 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 yes, थोड़ा सा माइंड यूज करेंगे। डन है क्वेश्चन, क्वेश्चन डन है my friends. Yes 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 yes, यस यस यस, चलिए गाइस, चलिए कमेंट बॉक्स में। अच्छा ऐसा करते हैं ना, रुकिए मैं आपको थोड़ा कॉन्सेप्ट दे देता हूँ, मैं आपको कॉन्सेप्ट दे देता हूँ गाइस। यहाँ पे ध्यान देंगे क्या लिखा है, यदि दो या दो से अधिक जो क्लाजेज हैं कंजंक्शन एंड से कंबाइन हो, जुड़े हों, तथा कह रहे हैं कि सभी सेंटेंस अलग अलग टेंसेज के हों। इसके पहले क्या था, सभी सेंटेंसेज एक ही टेंस के हों। अब ये कह रहे हैं कि अलग अलग टेंसेज के हों, तो एंड से पहले वाले जो क्लास होगा उसमें हेल्पिंग और मेन ये तो आएगा, दोनों का प्रयोग करेंगे टेंस और मॉडल के अकॉर्डिंग, ठीक है। और एंड के बाद वाले उपवाक्य में भी, क्लाज में भी हेल्पिंग और मेन वर्ब दोनों का प्रयोग होगा टेंस मॉडल के अकॉर्डिंग। क्लियर हुआ गाइस? बहुत सिंपल है। जैसे अभी मैंने इसके पहले क्या बताया कि अगर कंजंक्शन एंड से दो या अधिक क्लाजेज कंबाइन होते हैं, ठीक है, तो तो अगर सेम टेंस है, कंजंक्शन एंड के पहले भी वही टेंस है और बाद में भी वही टेंस है, तो फिर हेल्पिंग वर्ब पहले के पहले होगा, कंजंक्शन एंड के पहले होगा, बाद में नहीं होगा। यहाँ हम लोग क्या सीख रहे हैं कि कंजंक्शन एंड से अगर दो या दो से अधिक क्लाजेज ऐड होते हैं और दोनों अलग-अलग टेंस के हैं, तो फिर दोनों में ही हेल्पिंग और मेन का प्रयोग किया जाएगा, कंजंक्शन एंड के पहले भी और कंजंक्शन एंड के बाद भी। यहाँ पे देखिए क्या है, आई हैव हेल्प्ड, ठीक है, ये एंड हो गया, तो कंजंक्शन एंड के पहले एक टेंस है, ये है प्रेजेंट परफेक्ट गाइस, है ना, ये प्रेजेंट परफेक्ट है। Help in future and help. अब गाइस ये पता है ये क्या कह रहे हैं कि I have helped, present perfect हो गया, और कह रहे हैं कि फ्यूचर में मैं करूंगा, फ्यूचर में मैं हेल्प करूंगा। इसका मतलब कंजंक्शन एंड के पहले तो प्रेजेंट परफेक्ट है, बट कंजंक्शन एंड के बाद ये जो फ्यूचर है, तो फ्यूचर में प्रेजेंट परफेक्ट तो आएगा नहीं, तो फ्यूचर में तो फ्यूचर ही आएगा। इसका मतलब दोनों सेंटेंस क्या आ गए, दोनों सेंटेंस अलग-अलग टेंसेस के हैं। तो फिर दोनों सेंटेंस जब अलग-अलग टेंसेस के हैं तो दोनों सेंटेंस के लिए अलग-अलग हेल्पिंग वर्ब आनी चाहिए। अब इसको देखिएगा नीचे वाला, I have helped and will help in future, ये गए ठीक है, देख रहे हैं कंजंक्शन एंड के पहले एक टेंस आया, प्रेजेंट परफेक्ट आया, कंजंक्शन के बाद फिर एक सेंटेंस आया, इसका टेंस फ्यूचर टेंस है, तो यहाँ हेल्पिंग वर्ब यूज होगी। जब, जब एंड के पहले और बाद के जो टेंसेज हैं ये जब अलग-अलग टेंस के होंगे गाइस, अलग-अलग टेंस होंगे, तो फिर दोनों ही टेंसेज के लिए हेल्पिंग और मेन आएगा, कंजंक्शन एंड के पहले भी और कंजंक्शन एंड के बाद भी। गाइज क्लियर हो गया? अगर ये क्लियर है तो जी वाई टाइप करेंगे, नहीं क्लियर है तो जी एन टाइप करेंगे। Ghanshyam Singh नो, होपफुली हो गया होगा, बहुत सिंपल है गाइज। और एक चीज़ और, सेशन को सभी बच्चे लाइक, जिन बच्चों ने लाइक और शेयर नहीं किया है सभी बच्चे सेशन को लाइक और शेयर जरूर कर देंगे। अभी कर दीजिए, बिकॉज आप लोग भूल जाते हो। और पीडीएफ के लिए nine six two five eight triple one two five इस नंबर पर, ये व्हाट्सअप नंबर है, यहाँ पे कॉल भी कर सकते हैं। यहाँ पे पीडीएफ भी है, करंट अफेयर्स है, द हिंदू की वोकेबुलरी है, क्लास की नोटिफिकेशन, छोटे मोटे डाउट्स यहाँ चलते रहते हैं। और पीडीएफ के लिए let's crack UPSC CSE Hindi भी है, टेलीग्राम है चैनल, और इंग्लिश विद Ghanshyam सर ये भी टेलीग्राम ग्रुप है, यहाँ भी पीडीएफ आपको अवेलेबल होगा। ये क्लियर हो गया, क्लियर हो गया गाइस। चलिए क्वेश्चन पे आइए थोड़ा। ये गाइस क्या लिखा है, कंजंक्शन ऐड, ध्यान देंगे एग्जाम में ना, ये ध्यान देना, कंजंक्शन ऐड हो गया। हिज असिस्टेंट्स हैव, ठीक है, and still doing excellent work for the organisation. अब यही आपको समझना है कि जो कंजंक्शन एंड है गाइस, कंजंक्शन एंड से दोनों तरफ के जो सेंटेंसेज है उसको आप समझिए। कंजंक्शन एंड हो गया, ठीक है, एंड के पहले क्या है, his assistants have what, and फिर लिखा एंड स्टिल डूइंग। गाइस जानते ये हैव, हैव तो लिखा है लेकिन मेन वर्ब ही नहीं है इसमें, मेन वर्ब है ही नहीं गाइस। तो यहाँ पे आपको ध्यान देना पड़ेगा, यहाँ पे आपको ध्यान देना पड़ेगा कि अब क्या करें। ये, अब, अब, अब ये, ये हेल्पिंग मान लें तो मेन है ही नहीं, जबकि दोनों अदर अदर टेंस बता रहे हैं। अगर हिंदी में एक्सप्लेन किया जाए तो क्या है, उसके जो असिस्टेंट्स हैं किए हैं, किए हैं एंड स्टिल और अभी भी कर रहे हैं, अभी भी कर रहे हैं, ये एक्सीलेंट वर्क ऑर्गेनाइजेशन के लिए अभी भी कर रहे हैं और किए भी हैं। तो अब गाइस क्या करने वाले हैं आप, अब कहाँ पे एरर है अब पता है। अब देखिए इसमें ना, इसमें ये, ये हेल्पिंग वर्ब हो गई, ये हेल्पिंग वर्ब हो गई है ना, और ये मेन है, और ये मेन है। अब आप क्या करेंगे कि कर, किस, पहली बात तो एरर पार्ट आपको, अ, आइडेंटिफाई करना होगा। एरर पार्ट कहाँ लेके जाएंगे, पार्ट ए में एरर है, ध्यान समझेंगे, पार्ट ए में एरर है कि पार्ट बी में एरर है। अगर आप थोड़ा सा सेंस लगाएंगे बिल्कुल कर पाएंगे। Yes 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 yes. अब, अब पता है यहाँ पे एक हेल्पिंग दिया है, यहाँ पे एक मेन दिया है। तो अब अगर ये कहा जाएगा his assistants have done, his, his assistants have done and still doing excellent work for examination, organisation गए टेक्निकल टीम कहाँ पे है एरर? आप ध्यान से अगर आपने कॉन्सेप्ट को सोच लिया तो बिल्कुल कर पाएंगे, बिल्कुल कर पाएंगे गाइज। पता है बी पार्ट में, बी पार्ट में अगर आप एंड, एंड स्टिल गाइज पता, अच्छा अगर ऐसे कहा जाए his, his assistants have done, have done and still, and still doing excellent work, अब, अब आपको क्या लगता है कहाँ पे एरर है?
गाइज। अब आप अच्छा रुकिए, मैं एक बार कॉन्सेप्ट दिखाता हूँ आपको गाइज, एक बार कॉन्सेप्ट जरा देखिए। यहाँ पे क्या कहा गया कि जब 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 दो दो गाइज, दो दो कंजंक्शन एंड के, यहाँ, यहाँ पे ध्यान देंगे, कंजंक्शन एंड के पहले और कंजंक्शन एंड के बाद, कंजंक्शन एंड के पहले और कंजंक्शन एंड के बाद, है ना, जब जब सेंटेंसेज आए और टेंसेज अलग अलग हों, डिफरेंट डिफरेंट हो, तो फिर आपको सेंस यूज करना होगा कि हमको यहाँ पे क्या करना है। अब आइए अपने क्वेश्चन पर गाइज, तो यहाँ पे क्या है, his assistants have, have what, have done and still, and still. अब गाइस जानते हैं ये, ये जो दिखा रहा है सेकेंड नंबर है, सेकेंड नंबर गाइस क्या दिखा रहा है, सेकेंड नंबर कंटिन्यूअस दिखा रहा है, ध्यान समझेंगे। सेकेंड जो नंबर एंड के बाद क्या दिखा रहा है, एंड के बाद क्या दिखा रहा है, कंटिन्यूअस दिखा रहा है। तो हिज असिस्टेंट्स हैव, हैव यहाँ पे ए पार्ट में लेंगे guys, have done and still doing excellent work. Clear हुआ? यहाँ ए पार्ट में एरर है और ये मेन वर्ब को यहाँ लाना पड़ेगा। और यहाँ पे, यहाँ पे जो सेकेंड वाला है ना पार्ट बी है, यहाँ पे आपको कंटिन्यूअस की आई, आई, ये इज एम आर लेने की जरूरत ही नहीं guys. His assistants have done and, and still doing, एकदम क्लियर है कि उसके असिस्टेंट किए हैं और अभी भी कर रहे हैं, अभी भी कर रहे हैं, excellent work for the organisation. तो पार्ट ए में एरर है, क्या कर देंगे, हैव के बाद क्या है गाइज, हैव डन। क्लियर हो गया? यस यस यस, क्लियर हो गया। पार्ट ए में एरर है और यहाँ पे मेन वर्ब आएगी, main have done main verb तो लेगा ही, एंड स्टिल डूइंग ये ठीक है, ये, ये, ये सेंस दे रहा है, यहाँ पे हेल्पिंग वर्ब की जरूरत नहीं है। क्लियर हुआ? क्वेश्चन क्लियर हो गया गाइस? क्लियर है तो जी भाई Ghanshyam Singh यस, क्लियर नहीं है तो G N Ghanshyam Singh no guys. ये थोड़ा मेन वर्ब का था, ये हेल्पिंग नहीं मेन वर्ब पूछ रहे थे कि क्या करेंगे आप। क्लियर? अरे आप देखिए ना कि हिज असिस्टेंट्स हैव डन, उसके जो असिस्टेंट हैं वो कर चुके हैं और कर रहे हैं, तो ये तो, ये तो सेंस दे रहा है कि कर रहे हैं एंड स्टिल डूइंग, बट यहाँ पे कर चुके हैं, ये मेन वर्ब मिसिंग था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लीजिए। Honesty, honesty always has and will always be a great virtue. क्या करेंगे? कंजंक्शन एंड गए। देखिए जब डबल सेंटेंस ना कंजंक्शन एंड से कंबाइन होते हैं तो पहले आप एंड को ना एंड से पार्ट कर लीजिए। Honesty always has and will always be, ये तो, ये तो ठीक है, ये तो ठीक है, ये तो विल भी लगाए हुए हैं, विल भी ये पार्ट तो ठीक है। तो honesty always has, has what, अब थोड़ा सा अगर आप ध्यान देंगे तो गाइज पता है ऑनेस्टी ऑलवेज हैज बीन होगा, been been been, honesty always has been मतलब अच्छा अगर कोई चीज़ कहना हो रही है या रह चुकी है, तो जैसे गाइज मैंने कह दिया कि मैं क्या, वह एक अध्यापक रह चुका है, तो क्या हो जाएगा, ही हैज़ बीन, ये ध्यान देंगे, he has been a teacher, he has been a teacher. ये देख रहे हैं हैज़ बीन कि ही हैज़ अ टीचर, ये तो कुछ नहीं होगा, ये तो हो जाएगा उसके पास एक टीचर है। लेकिन हमको ये बताना है कि कोई भी चीज़ कोई, कोई भी कंडीशन में रह चुका है, स्टेट में रह चुका है, तो उसके लिए हैज़ बीन और हैव बीन है। यहाँ क्या है, honesty always has been, has been, honesty हमेशा रही है, and will always be a great virtue, और, और हमेशा वो ग्रेट वर्च्यू रहेगी, हमेशा ग्रेट वर्च्यू रहेगी, और यहाँ रह चुकी है, रही है। तो गाइज पता है, अब अगर आप ध्यान से देखें, ध्यान से देखें तो आपका किस पार्ट में रहेगा, पार्ट ए में एरर है, पार्ट बी तो ठीक है, विल भी तो ठीक है गाइज, विल ऑलवेज भी, ये तो एकदम ठीक है। Honesty has what, has been, has been and will be. Guys clear हो गया, क्लियर हो गया, पार्ट में एरर है और हैज के साथ क्या लगा देंगे, बीन लगा। क्लियर है तो जी वाई Ghanshyam Singh एस, अगर गाइज क्लियर नहीं है जी एन Ghanshyam Singh नो। चलिए कमेंट बॉक्स में सिंपल गाइज मैं कह दूं, मैं कह दूं वह एक अच्छे इंसान रहे हैं और, और रहेंगे, ऑलवेज रहेंगे, तो he has been, he has been a good person and will always be, always be a good person. Okay, तो हैज़ बीन मतलब रह चुके हैं, रहे हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लीजिए, क्या लिखा गया, his brother, his brother never has and will be dependable. चलिए मैं और थोड़ा क्वेश्चन करा दूं उसी टाइप का, तो आपको ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। अब ये क्या कह रहे हैं, ये ये कह रहे हैं कि अगर आपको लगता है कि हिज ब्रदर नेवर हैज़, ये अगर ठीक है तो आप डी ले लो, नो इंप्रूवमेंट ले लो। लेकिन अगर आपको लगता है कि ये जो पार्ट है नेवर हैज़, इसमें अगर इंप्रूवमेंट है तो आप ए ले सकते हो, बी ले सकते हो और सी भी ले सकते हो। Yes guys, yes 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 yes. तो वही प्रीवियस कॉन्सेप्ट है कि अगर कोई चीज़ रह चुका है, कोई चीज़ रह चुका है तो उसके लिए क्या है गाइज, उसके लिए पता है क्या है, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, हाँ हाँ, यस यस यस, आपका आंसर गाइज बिल्कुल राइट है, बी ऑप्शन राइट है यहाँ पे, बी। हिज ब्रदर नेवर, ये गाइज हैज तो कुछ है ही नहीं, हैज मतलब तो अगर ये रखना हो जाएगा ना, तो यहाँ तो रखने का कुछ है नहीं, ये इसका ब्रदर रह चुका है। तो, तो क्या कह रहे हैं कि his, his brother never has been, मतलब उसका भाई कभी भी नहीं रहा है, एंड विल बी नहीं होगा, डिपेंडेबल मतलब आश्रित न कभी रहा है और न कभी होगा। ये क्लियर हो गया। तो गाइज हमारा राइट आंसर क्या है, आप एक चीज़ आप समझिए गाइज, ये पता है ये हैज़ बीन हैव बीन क्या कहता है, हैज़ बीन हैव बीन ये क्या कहता है, ये गाइज जानते हैं, कोई भी कंडीशन, किसी भी कंडीशन या स्टेट को बता दे। जैसे मैं कह दूं कि मैं एक क्रिकेटर रहा हूं गाइज, अगर, अगर एक हिंदी ट्रांसलेशन ले लें, क्या मैं एक क्रिकेटर रहा हूं, तो आप क्या कर देंगे, आप कर देंगे I have been, I have been a cricketer, है ना गए, ये देख रहे हैं, ये हैव बीन है, he has been a cricketer, he has been. अब, अब कमेंटेटर है ना अपने और कोच भी है, कौन, इंडियन, इंडियन क्रिकेट टीम के गाइज कोच कौन है, शास्त्री। तो अब कहा जाए कि he has been a cricketer, वह क्रिकेटर रह चुके हैं। तो जब कोई चीज़, कोई चीज़ रह चुका है, रह चुका तो उसके लिए गाइज क्या है, हैज बीन, हैव बीन है। तो हिज ब्रदर क्या, नेवर हैज बीन, कभी नहीं रहा है, and will be dependable. Clear हो गया? अगर गाइज क्लियर है, क्लियर है तो जी Y Ghanshyam Singh yes, clear नहीं है तो G N Ghanshyam Singh no. Comment box में। वैसे ये क्वेश्चन ना बहुत इंपॉर्टेंट है, ये कि कंजंक्शन एंड के पहले क्या टेंस है उसको मेंटेन करना है, कंजंक्शन एंड के बाद क्या टेंस है उसे भी मेंटेन करना होता है। चलिए गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन पर आइए, क्या लिखा है, न्यू कॉन्सेप्ट है ये, tactics are made part A to win, to win the battle part C है, नो एरर पार्ट डी है। ये पु-, पिछ-, जो गाइस प्रीवियस कॉन्सेप्ट था वो तो हो गया कि कंजंक्शन एंड के पहले और कंजंक्शन एंड के बाद टेंसेज आपको अच्छे से मेंटेन करने पड़ेंगे, तभी सेंटेंस आपका करेक्ट होगा। इस एसे राइटिंग करेंगे, प्रेसी करेंगे, ग्रामर पार्ट है, कंप्रीहेंशन है, सब में इसका यूज करेंगे। चलिए यहाँ पे क्या करेंगे, tactics are made to win the battle, कहाँ पे एरर गाइस, कहाँ पे एरर है? अगर आपको लगता है नो एरर तो आपका पार्ट डी होगा। अच्छा अच्छा <laughs> अच्छा, मैं थोड़ा क्लियर करता हूँ गाइस, जानते हैं क्या है, देखिए यहाँ पे गाइस कॉन्सेप्ट है, स्क्रीनशॉट ले लेंगे सभी बच्चे, स्क्रीनशॉट ले लेंगे, और जिन बच्चों ने लाइक और शेयर नहीं किया है सेशन को लाइक भी कर देंगे और अपने सभी ग्रुप में शेयर भी कर देंगे। और गाइज पीडीएफ के लिए देखिए मैं नंबर दे दे रहा हूँ nine six two five eight triple one two five, यहाँ भी पीडीएफ है। Let's crack UPSC CSE Hindi Telegram group है, यहाँ भी है। इंग्लिश विद Ghanshyam सर यहाँ भी है गाइज। और ये व्हाट्सअप नंबर है, यहाँ बॉयज और गर्ल्स ग्रुप बिल्कुल सेपरेट है। अपना नेम बताइए, जेंडर बताइए, सेपरेट ग्रुप पे जाइए और वहाँ पर स्टडी करते रहिए। यहाँ पीडीएफ है, करंट अफेयर है, द हिंदू की वोकेबुलरी, छोटे मोटे डाउट्स, क्लास की नोटिफिकेशन यहाँ पे चलती रहती गई। कॉन्सेप्ट क्या है, टैक गई टैक्टिक्स का मतलब होता है स्ट्रेटजी। तो वार, बैटल, कम्बैट, फाइट, ये सबका मतलब लड़ाई युद्ध हो गया। तो गई इनकी जो रणनीति है ना, स्ट्रेटजी के अर्थ में होता है, तो ये हमेशा प्लूरल होगा, ये हमेशा प्लूरल, क्योंकि स्ट्रेटजी ना सिंगुलर जल्दी नहीं होती है, तो यहाँ तो हमेशा प्लूरल ही होगा। तो जब प्लूरल होगा तो अगर ये टैक्टिक्स क्या subject के रूप में आए, किसी भी सेंटेंस का subject होगा, तो फिर इनके साथ वर्ब गाइज क्या होगी, प्लूरल होगी। क्यों? क्योंकि टैक्टिक्स जो है जब वार होगा, बैटल होगा, कम्बैट होगा, फाइट होगा, तो इसमें, इसमें हमेशा प्लूरल में आएगा। तो जब प्लूरल में आएगा तो इनके साथ वर्ब क्या होगी, प्लूरल होगी। एग्जाम्पल देखिए, tactics is made to win the wars, no wrong है गाइस।
क्योंकि वार के लिए ना, वार के लिए एक रणनीति नहीं होती, कई रणनीति होती, कई स्ट्रेटजीज होती है, ठीक है। तो ये, ये, ये प्लूरल तो हुआ लेकिन ये वर्ब सिंगुलर हो गई थी, रॉन्ग हो गया। यहाँ गाइज क्या है, tactics are made to win the war, ठीक है। अब यहाँ पे ध्यान देंगे, ये, ये वार है तो वार में तो जनरली जो टैक्टिस है ये प्लूरल नंबर में ही यूज किया जाता है, ठीक है। तो जब ये प्लूरल नंबर में यूज होगा तो आपका जो subject है गाइस, subject, इसका नंबर क्या होगा, इसका नंबर प्लूरल होगा। तो आगे जो वर्ब होगी इसका नंबर भी क्या होगा, प्लूरल होगा। अभी है क्या, अभी प्लूरल है, तो आपका सेंटेंस नंबर टू क्या है गाइस, राइट है, और वन क्या है, रॉन्ग है। कॉन्सेप्ट क्लियर गाइस? कॉन्सेप्ट अगर क्लियर है तो जी वाई टाइप करिए Ghanshyam Singh एस, और अगर गाइस क्लियर नहीं है जी एन टाइप करिए Ghanshyam Singh नो। बहुत सिंपल है। जो टैक्टिक्स है ना गाइस, टैक्टिक्स स्ट्रेटजी, तो जब ये वार फाइट कम्बैट बैटल के लिए होगा तो ये हमेशा प्लूरल यूज होता है गाइस, हमेशा प्लूरल यूज होगा। तो जब ये प्लूरल यूज होगा तो इसके लिए जो वर्ब है, है ना, ये जो वर्ब है ये, जब ये टैक्टिक्स वार के, वार के रेफरेंस में ये प्लूरल नंबर में यूज होगा, ठीक है, तो आगे जो वर्ब होगी वो भी प्लूरल होगी। तो वर्ब अगर प्लूरल है तो सेंटेंस राइट है, और वर्ब अगर सिंगुलर हो गया इस सेंस में तो फिर सेंटेंस आपका गाइज क्या है, रॉन्ग है। क्लियर? अब तो क्लियर ना? तो गाइज क्लियर है तो जी वाई, क्लियर नहीं है तो जी एन टाइप करेंगे। चलिए क्वेश्चन पे आइए गाइज, ये आपका क्वेश्चन है, क्या लिखा है, tactics, tactics are made to win the battle. तो अब यही पर आपको समझना है, ये गाइज बैटिल है, तो बैटिल वार कम्बैट फाइट, इसके लिए हमेशा जो टैक्टिस, मतलब ये प्लूरल आएगा, ये प्लूरल, तो जब ये प्लूरल हो गया, आपका subject प्लूरल है, फिर आपका जो वर्ब है, वर्ब, ये भी वर्ब का नंबर भी क्या है गाइज, प्लूरल है, आर प्लूरल होता है ना, तो टैक्टिस आर मेड टू, तो गाइज ठीक है, ये नो एरर हो गया, ये नो एरर हो गया। क्लियर हुआ? क्लियर हुआ गाइज कि जब, जब टैक्स, टैक्टिस का यूज होगा किसके लिए, बैटिल के लिए, तो ये हमेशा प्लूरल नंबर होगा। तो जब ये प्लूरल होगा तो subject का, अगर, अगर किसी वर्ब का subject है, वर्ब का subject है तो ये प्लूरल हो गया, तो फिर वर्ब भी आपको क्या लेनी पड़ेगी, वर्ब भी आपको प्लूरल लेनी पड़ेगी। प्लूरल है तो सेंटेंस आपका क्या है गाइस, राइट है। डन है क्वेश्चन? डन है तो जी वाई Ghanshyam Singh यस, नहीं है तो जी एन Ghanshyam Singh नो। वैसे बहुत सिंपल है, बैटिल के लिए हमेशा जो टैक्टिस है ये प्लूरल नंबर में होगा, फिर इसके लिए वर्ब भी क्या होगी, प्लूरल होगी। और क्वेश्चन करिए थोड़ा, यहाँ गाइस क्या है, tactics was made to defeat the enemy, part C है, नो एरर पार्ट डी है। चलिए क्या करेंगे, yes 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 guys, comment box में यस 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 यस, अच्छा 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 ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है गाइज, ओके। तो आप लोग ये कह रहे हो कि सर ये जो हमारा पार्ट ए है, पार्ट ए में एरर है। ठीक है गाइस, आपका आंसर बिल्कुल राइट है, पार्ट ए में एरर है। मेंस की आंसर राइटिंग हो जाए, मेंस की आंसर राइटिंग हो जाएगा गाइस। यस यस यस, चलिए मैं भी आपके साथ कर रहा हूँ। वाज को पता है क्या करेंगे, वाज को वर से रिप्लेस कर देंगे, है ना गाइस। मतलब जो वॉज, देखिए ये ये टैक्टिसेस है गाइस ना, टैक्टिसेस हैं, तो ये प्लूरल एस लगा हुआ, और यहाँ तो डिफीट, आप एनिमी को डिफीट कर रहे हैं तो आपके पास कई होंगी, प्लूरल में यूज होगा। तो तो अब ये वर्ब है गाइस, ये वर्ब, और ये इस वर्ब का टैक्टिसेस क्या गाइस, subject है, तो subject का नंबर गाइस क्या है, प्लूरल है, तो फिर वर्ब का नंबर भी क्या होगा, कमेंट बॉक्स में वर्ब का नंबर भी क्या होगा, प्लूरल होगा। अभी है क्या, सिंगुलर है, तो फिर रॉन्ग है, तो फिर इसको आपको क्या करना पड़ेगा, प्लूरल बनाना पड़ेगा। तो वाज का प्लूरल क्या होता है, वर ना, तो tactics were made to defeat the enemy. अब क्लियर गाइस, क्लियर है तो जी वाई टाइप करेंगे, Ghanshyam Singh एस, नहीं क्लियर है तो जी एन। वैसे बहुत सिंपल है गाइस, टैक्टिसेस जब आएगा तो फिर प्लूरल वर्ब लेगा, और आने का मतलब क्या है, आने का मतलब क्या है, कब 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 जनरली प्लूरल ही आता है, जब वॉर हो, बैटल हो, कम्बैट हो, फाइट हो। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लीजिए। अच्छा ये एक चीज़ और ध्यान देंगे, आज ना, आज हम लोग सिंथेसिस स्टार्ट करने वाले हैं, ए टू जेड ये आज स्टार्ट होगा। कहाँ पर है ये, twelve to three P M, बिल्कुल फ्री लाइव क्लास है। और अगर आपने Unacademy का ऐप इंस्टॉल नहीं किया है तो ऐप जब आप इंस्टॉल करेंगे तो आपको एक कोड मांगा जाएगा, तो S P G H A N, ये मेरा कोड है, S P G H A N, इस कोड का आप जरूर यूज करें। मेरा भी लाइव क्लास आपको फ्री मिलेगा, मेरा भी लाइव और अदर एजुकेटर के लाइव क्लासेज भी बिल्कुल फ्री मिलेंगे। ये Unacademy के लर्निंग ऐप पर आप जाएंगे, ट्वेल्व पी एम को स्टार्ट होगा। Ghanshyam Singh को सर्च करके upsc cse Hindi में गए, upsc CSE में जाएंगे, Ghanshyam Singh को सर्च करके फॉलो कर लेंगे। यह क्लास बिल्कुल आपको फ्री मिलेगा। आज स्टार्ट हो रहा है, सभी बच्चे लाइव ज्वाइन करेंगे ट्वेल्व पी एम को, आज बारह बजे दोपहर में सभी बच्चे ज्वाइन करेंगे। अब गाइस जानते हैं सिंथेसिस ना बहुत इंपॉर्टेंट, क्यों? क्योंकि ये ग्रामर में तो आएगा ही सिंथेसिस, और इसके अलावा एस्से राइटिंग हम जब करेंगे, अगर हमको सेंटेंसेस ना स्टैंडर्ड बनाने हैं, वहाँ पे वहाँ पे ज़रूरत है। प्रेसी राइटिंग में भी सेंटेंसेस को छोटे करने के लिए सिंथेसिस की ज़रूरत पड़ती है, तो सिंथेसिस बहुत इंपॉर्टेंट है। सभी बच्चे आज Unacademy पर लाइव इसको देखेंगे ट्वेल्व पी एम को दोपहर बारह बजे से तीन बजे तक, थ्री आवर का क्लास चलेगा। अच्छा, ये टेंस का महाकुंभ, tense A to Z for all exam, ये ten A M to four P M चलने वाला गाइस, ये भी बिल्कुल फ्री लाइव क्लास है। ये संडे को, ये संडे को चलेगा और यहाँ पर पूरा टेंस को आपको कवर किया जाएगा। आपको रैंकिंग भी पता चलेगी ऑल ओवर इंडिया में आपकी रैंकिंग क्या है, और बच्चों का टेंस में क्या स्कोर है, आपका क्या स्कोर है ये पता चलेगा। और ये ऑल है, all exam A to Z सभी एग्जाम के लिए गए। और अगर आपने Unacademy का ऐप इंस्टॉल नहीं किया है तो ऐप आप इंस्टॉल करिए प्ले स्टोर में जाकर, और एक जगह पर आपसे कोड मांगा जाएगा तो S P G H A N code आप जरूर यूज करें ताकि मेरा लाइव क्लास फ्री पाएँ और अदर एजुकेटर के भी लाइव क्लासेज आप फ्री देख सकते हैं। ये code S P G H A N. और गाइज मुझे Ghanshyam Singh को सर्च करेंगे कहाँ, upsc CSE में सर्च करके फॉलो कर लेंगे तो आपको क्लास की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। अच्छा, यहाँ से देखिए क्या है, this is a good part A tactic to deal with him, part C है नो एरर, पार्ट डी। गाइस क्या करेंगे, क्या करेंगे, चलिए बताइए। यस यस यस, कहाँ पे एरर है? अगर गाइस आपको लगता है नो एरर है तो फिर आपका, आपका ऑप्शन डी होगा, बट आपको लगता है कहीं पे एरर है तो फिर आपका ऑप्शन वह होगा जिसमें एरर पार्ट है। यस यस यस, मैंने आपकी टाइमिंग स्टार्ट कर दी गाइस, चलिए स्टार्ट करिए। Yes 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 yes. चलिए अच्छा देखते हैं कॉन्सेप्ट गाइस। यहाँ पे देखिए कॉन्सेप्ट है, क्या लिखा है, अगर गाइस ना टैक्टिक है, टैक्टिक है तो ये पर्टिकुलर मेथड होता है ना, एन एक्शन और स्ट्रेटजी होती है, दाव पेंच होता है। तो इस, इस मीनिंग में ये सिंगुलर प्लूरल दोनों हो जाएगा। उधर क्या था, जब वार आ रहा था, कम्बैट था, फाइट था, बैटल था, तो केवल प्लूरल ही था। लेकिन अगर आपको टैक्टिक ना एक पर्टिकुलर मेथड लेना है, दाव पेंच लेना है, एन एक्शन और स्ट्रेटजी लेनी है, तो ये सिंगुलर प्लूरल ये दोनों में यूज हो सकता है, है ना। तो जब, जब गाइज प्लूरल subject होगा तो फिर ये टैक्सीसेज होगा, तो फिर वर्ब आपकी क्या होगी, प्लूरल हो जाएगी। और जब सिंगुलर में यूज होगा तो ये टैक्टिक होगा और इसके साथ वर्ब क्या होगी, सिंगुलर होगी। अब देखिए क्या है, tactic was discussed to solve the problem of the farmers. देखना ये सिंगुलर गए, ये एक ही था, एक ही था तो ये सिंगुलर, ये ठीक है। और tactics were discussed to solve the problem of the farmer, ये भी ठीक है, ये भी ठीक है। ये कहना है कि जो, अ, प्र-, प्र-, जो फार्मर के प्रॉब्लम थे उनको सॉल्व करने के लिए जो टैक्टिक्स थी वो गई, ये भी, ये भी ठीक, यहाँ पे प्लूरल है, प्लूरल वर्ब ये भी ठीक है, और यहाँ पे सिंगुलर है, सिंगुलर वर्ब ये भी ठीक है। लेकिन गाइस जानते हैं जनरली होता क्या, जनरली ये प्लूरल ही यूज होते हैं। वेदर हमारा वार हो, कम्बैट हो, फाइट हो, बैटल हो, तब भी, भी प्लूरल, और हमारा जनरल लाइफ में या डेली लाइफ में कोई प्रॉब्लम हो उसको भी डील करने के लिए टैक्टिसेस जनरली प्लूरल ही यूज होता है, बट कभी-कभी सिंगुलर भी हो जाता है, ऐसा नहीं है जनरली प्लूरल होता है, बट कभी-कभी सिंगुलर। तो अगर आपको टैक्टिक का एक ही था, वो एक ही टैक्टिक थी, एक ही रणनीति थी, एक ही स्ट्रेटजी थी, तो फिर ये सिंगुलर होगा, वर्ब सिंगुलर होगी। और अगर बहुत थी तो फिर ये इसमें ये ऐड कर देंगे, ये प्लूरल हो जाएगा, फिर आपकी वर्ब भी प्लूरल हो जाएगी। सभी बच्चे स्क्रीनशॉट ले लेंगे, सभी लोग स्क्रीनशॉट ले लेंगे। और पीडीएफ लेगा, इस नंबर है क्या, nine six two five eight triple one two five. यहाँ पे पीडीएफ है, करंट अफेयर है, द हिंदू की वोकेबुलरी है, और क्लास की नोटिफिकेशन। और गाइज पीडीएफ के लिए let's crack UPSC CSE Hindi Telegram group भी है और इंग्लिश विद Ghanshyam सर ये भी टेलीग्राम ग्रुप है, यहाँ पर भी पीडीएफ मिलेगा। और जिन बच्चों ने सेशन को लाइक और शेयर नहीं किया है, सभी बच्चे लाइक और शेयर जरूर कर दें। गाइज जानते हैं आप लोग भूल जाते हो, आप लोग भूल जाते हो गाइज, लाइक और शेयर अभी कर दें आप, ठीक है। अपने क्वेश्चन पे आइए, क्या लिखा है, this is a good tactic to deal with him. ये ठीक है, ये तो ठीक है, ये टैक्टिक है, टैक्टिक ये सिंगुलर है, तो गाइस जब सिंगुलर है तो फिर ठीक है, इस ठीक है, आपका टैक्टिक सिंगुलर यस लगा नहीं है तो फिर वर्ब भी क्या होगी, सिंगुलर होगी, तो फिर ठीक है ना। दिस इज अ गुड. अगर गाइज यही टैक्टिक्स रहता ना, यहाँ पे यस रहता ना, तो फिर यहाँ पे आपको फिर तो दीज करना पड़ता, वर्ब भी प्लूरल करना पड़ता, और ये जो, ये जो आपका ये, ये वर्ड है दिस, इसको भी प्लूरल आपको करना पड़ता। गाइज क्लियर है? अगर क्लियर है तो G Y Ghanshyam Singh yes guys, clear नहीं है तो जी एन टाइप करिए Ghanshyam Singh no comment box में। चलिए स्टार्ट करिए सही बच्चे, सही बच्चे गाइज स्टार्ट करिए। Yes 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 yes. बहुत सिंपल गाइज। देखिए जो टैक्टिक है और टैक्टिसेज है, ये सिंगुलर प्लूरल दोनों में यूज होती हैं। तो जब ये गाइज सिंगुलर है, डेली लाइफ में दोनों में है गाइज, जब ये सिंगुलर है तो वर्ब सिंगुलर है तो सेंटेंस राइट है। चलिए हाँ गाइज, यहाँ पे देखिए क्या है, these are, these are good part A tactics to deal with him, part C no error, part D. क्या करेंगे कमेंट बॉक्स में, किस पार्ट में एरर गाइज, किस पार्ट में एरर है? अगर नो एरर है तो आपको ऑप्शन डी होगा। मैंने आपकी टाइमिंग स्टार्ट भी कर दिया है guys, hurry up. Yes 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 guys, फटाफट कमेंट बॉक्स में सही बच्चे, सभी बच्चे तेजी से करेंगे, आपकी टाइम समाप्त होने वाले गाइज। चलिए चलिए चलिए, अच्छा नो एरर है, पार्ट डी है, देख लिया आपने ध्यान से, सभी बच्चों ने ध्यान से देख लिया गाइज। जानते पहले एक बार देख लेते हैं। देखिए टैक्सीसेज आया है, ठीक है, ये प्लूरल है, तो फिर दीज भी है और वर्ब भी क्या है गाइज, प्लूरल है, तो सेंटेंस राइट है। ये गाइज डी है, नो एरर है। तो मुझे लगता है कि टैक्टिस को लेकर आप लोग एकदम एग्जाम में क्वेश्चन डन कर पाएंगे। और जब आप ना एसे राइटिंग करें, प्रेसी राइटिंग करें, तब भी इन ग्रामर रूल्स का फॉलो करें तो आपका एरर नहीं होगा गाइज। यहाँ पर गाइज क्या है, ध्यान दीजिए तो dozen of egg was bought, क्या करेंगे, मेंस की आंसर राइटिंग करनी है, मेंस की आंसर राइटिंग करनी है कमेंट बॉक्स में सभी बच्चे फटाफट करेंगे। चलिए स्टार्ट करिए। Yes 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 yes. देखिए आपकी टाइम अभी चल रही है, आपके पास एट सेकेंड है, इसको आप यूज कर सकते हैं। अच्छा यक्स यक्स कर दें, यस लगा दें। चलिए एक बार कॉन्सेप्ट हो जाएगा, यहाँ पे ध्यान देंगे सभी बच्चे, स्क्रीनशॉट भी ले लेंगे, सभी बच्चे स्क्रीनशॉट ले लेंगे। क्या लिखा है, डजन है, स्कोर है, इसका मतलब होता है एक ग्रुप, एक ग्रुप ऑफ और सेट ऑफ ट्वेंटी आइटम। गाइस स्कोर का मतलब पता है क्या था, स्कोर, ये एक ग्रुप होगा और सेट ऑफ 20 आइटम को स्कोर कहते हैं, ये यूनिट है, इकाई है guys. Gross, a group of 144 item, 144 item है अगर उसका ग्रुप है तो उसको गाइस ग्रॉस कहते हैं। ग्रेट ग्रॉस, ये क्या है, अ ग्रुप ऑफ 1728 आइटम को गाइस ग्रेट ग्रॉस कहते हैं। ये यूनिट है, इकाई है, इसको समझिए आप। स्मॉल ग्रॉस क्या होता है, अ ग्रुप ऑफ 120 आइटम को स्मॉल ग्रॉस कहते हैं गाइस। फिर आगे 100 है, 1000 है, lakh, crore, million, billion etcetera. Unit के पहले अगर ए वन ए आ जाए, आर्टिकल ए आ जाए, या 1 2 3 4 ऐसे जो कार्डिनल एडजेक्टिव हैं ये नहीं आता है, तो जो एबव जो यूनिट हैं उनके एंड में एस लगाते हैं और इन शब्दों के बाद ऑफ का भी यूज किया जाता है तथा इनके बाद आए हुए नाउन को प्लूरल, प्लूरल में रखते हैं और प्लूरल वर्ब का भी यूज किया जाता है। अब आप एक बार ना कॉन्सेप्ट को समझिए। सभी बच्चे स्क्रीनशॉट ले लेंगे, सभी बच्चे स्क्रीनशॉट ले लेंगे और जो बच्चे लाइक और शेयर नहीं किए हैं सभी बच्चे लाइक और शेयर भी सेशन को कर देंगे। गाइस पता आप लोग भूल जाते हो। चलिए अब जरा ध्यान दीजिएगा, अब जरा एग्जाम्पल देखिए क्या लिखा है, dozen of egg was bought. तो गाइस अब ये क्या बताया गया कि अगर ये जो यूनिट है 100 हो गया, 1000 है, लाख है, करोड़ है, मिलियन, बिलियन और ये डजन, इनके पहले अगर ए, ए वन टू थ्री ये सब नहीं आता है तो, तो ये जो यूनिट है इनके एंड में क्या करेंगे, एस लगा देंगे। तो गाइस यहाँ तो कुछ आया नहीं है, जो डजन है इनके पहले अ 1 2 3 कुछ तो आया नहीं है, तो इसका मतलब यहाँ पे क्या लगेगा, ध्यान देंगे यहाँ पे एस लगेगा। पहली बात ध्यान दीजिए एस लगेगा, ठीक है। अब क्या कह रहे हैं कि इनके बाद, अच्छा इन शब्दों के बाद क्या करेंगे, ऑफ का भी यूज हो जाएगा, चलिए ऑफ भी लग गया। फिर कह रहे हैं कि इनके बाद जो आए हुए नाउन है, नाउन, इनके बाद जो नाउन आया है यहाँ पे, इनको क्या कर देते हैं, प्लूरल में रखते हैं गाइस, तो यस लग गया, ठीक है। और प्लूरल वर्ब का भी यूज होगा, तो ये वर्ब क्या है, प्लूरल है, तो सेंटेंस क्या है गाइस, राइट है। अब अगर फर्स्ट वाले को आपको मेंस की आंसर राइटिंग करनी हो तो डजन में एस लगेगा, ऑफ तो लगना ही है, तो लगा ही हुआ है। एक्स में क्या क्या लगेगा, एस लगेगा, और ये जो ये वर्ब है ये वर्ब भी क्या होगी, ये प्लूरल हो गया। क्लियर हुआ, क्लियर हुआ? अगर ये क्लियर है तो जी वाई टाइप करिए, नहीं क्लियर है तो जी एन टाइप करिए। Ghanshyam Singh no comment box में सही बच्चे। अच्छा मैं थोड़ा और भी क्लियर कर देता हूँ गाइस, रुकिए एक सेकंड रुकिए, मैं थोड़ा एक एग्जाम्पल और लेके क्लियर करता हूँ गाइस। देखिए जरा इस पर आइए, तो यहाँ गई, यहाँ पे क्या लिखा, 100 ऑफ सीट इज वैकेंट। तो गाइस पता है जब ये ऊपर है ना ये डजन, ध्यान देंगे, डजन, 100, 1000, लाख, करोड़, बिलियन, मिलियन, इनके पहले अगर यहाँ पे कोई नंबर नहीं आया, यहाँ पे अगर यहाँ पे गाइस कोई नंबर नहीं आया, कोई नंबर नहीं आया, तो फिर आप क्या करेंगे, इनमें पहली बात एस लगा देंगे।
ठीक है, प्रीपोजिशन आपने ऑफ भी लगा दिया, ये भी ठीक है। और ये जो नाउन है इसमें भी आपको एस लगाना पड़ेगा, और जो ये वर्ब है इसको आपको क्या करना पड़ेगा, प्लूरल करना पड़ेगा, फिर आपका सेंटेंस राइट होगा। इसका मतलब ये क्या, हंड्रेड में आपको एस लगाना पड़ेगा, सीट्स में एस लगाना पड़ेगा, और इज को क्या करना पड़ेगा, आर करना पड़ेगा। इतना काम करना पड़ेगा। कब? जब इन यूनिट के पहले कोई भी ए वन टू थ्री फोर ना आए तब। और जब आएंगे तब क्या होगा उसको मैं अभी बाद में क्लियर करता हूँ। पहले एक एक कॉन्सेप्ट को, एक एक कॉन्सेप्ट को बहुत अच्छे से क्लियर करेंगे। यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन गाइस, स्क्रीनशॉट सभी बच्चे ले लेंगे, और पीडीएफ के लिए मैंने नंबर बता दिया है nine six two five eight triple one guys, nine six two five, nine six two five eight triple one two five guys, ये नंबर है। यहाँ पे पीडीएफ आपको अवेलेबल है। व्हाट्सएप ग्रुप है, गर्ल्स और बॉयज़ के ग्रुप बिल्कुल सेपरेट है, और टेलीग्राम ग्रुप भी है, let's crack UPSC CSE Hindi भी है, और इंग्लिश विद Ghanshyam सर, ये दोनों टेलीग्राम ग्रुप है जहाँ पे आपको पीडीएफ मिलेगा। यहाँ पे आपका क्वेश्चन है। अब गाइस क्या करेंगे, अब आप क्या करने वाले, देखिए डजन के पहले को-, कोई तो यहाँ पे नंबर कुछ आया नहीं है, तो गाइस जब नंबर नहीं आया है, मेरे साथ मेंस के आंसर राइटिंग करिए, मेंस के आंसर राइटिंग गाइज मैं भी कर रहा हूँ, लेकिन मैं आपको बताऊंगा नहीं, मैं अपना करूँगा, और आप लोग भी मेरा कॉपी नहीं करेंगे, अपना अपना मेंस की आंसर राइटिंग हम लोग करेंगे। हरी अप गाइज, कमेंट बॉक्स में देखिए मैंने कर लिया गाइज, मैंने कर लिया। क्या लिखा है, dozens of eggs were bought guys. तो डजन में आपको क्या करना पड़ेगा, यस लगाना पड़ेगा, एक्स में यस लगाना पड़ेगा, और ये वर्ब क्या करनी पड़ेगी, ये प्लूरल करनी पड़ेगी। क्यों? क्योंकि आपका जो Subject है ना इतना बड़ा, डजन्स ऑफ एक्स, ये प्लूरल है। तो आपको तो पता है क्या कि जब Subject आपका प्लूरल नंबर होगा तो आपकी जो वर्ब होगी ये भी क्या होगी, प्लूरल ही होगी गाइज। वाज क्या है, सिंगुलर है, वॉज क्या है, सिंगुलर है, तो प्लूरल कर देंगे क्या हो जाएगा, वर हो जाएगा। गाइज क्लियर है? अगर क्लियर है तो जी वाई टाइप करें Ghanshyam Singh एस, और गाइज अगर क्लियर नहीं है जी एन टाइप करिए Ghanshyam Singh no कमेंट बॉक्स में। यस यस यस, क्लियर है गाइज, क्लियर है, थोड़ा सा ध्यान देंगे हो जाएगा। चलिए और क्वेश्चन करते हैं गाइज, क्या लिखा है, मेंस के आंसर राइटिंग करिए। तो मैं आपकी टाइमिंग स्टार्ट कर दिया हूँ। Thousand of post is vacant in the primary schools, क्या करेंगे? चलिए चलिए चलिए, yes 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 guys, comment box में, कमेंट बॉक्स में बिल्कुल आप सही टाइप कर रहे हो गाइज। यहाँ पे ना ज़्यादा काम है, आप लोग टाइप करते आराम से, you can take your time guys, time अपना ले सकते हो आप लोग, अपना टाइम एकदम ले सकते हैं गाइज। जानते हैं इसमें इम्प्रूवमेंट है, ज़्यादा इम्प्रूवमेंट करना गाइज। यहाँ पे जो थाउजेंड है यस लगा देंगे, क्योंकि इनके पहले कोई नंबर नहीं है, ए वन टू थ्री कोई भी नंबर नहीं है गाइज, है ना। ये ठीक है, ऑफ ये ठीक है, और गाइस ये जो, ये जो पोस्ट है ना, यहाँ भी यस लगेगा, यहाँ भी यस लगेगा। और फिर जो ये वर, तो गाइस पता है जब आप थाउजेंड्स ऑफ पोस्ट, जब आप इतना बड़ा आपका subject गाइस यस लगा हुआ है ना, यस लगा, ये आपका subject का नंबर क्या है, subject का नंबर आपका प्लूरल हो गया है ना, ये प्लूरल हो गया। तो फिर जो ये वर्ब है इसका नंबर भी क्या होना चाहिए, प्लूरल होना चाहिए। अभी है क्या, सिंगुलर है, तो ये इज को आप किसको, किससे रिप्लेस करेंगे, आर से रिप्लेस कर देंगे। इज को हटाएंगे, क्या लगाएंगे, आर लगा देंगे। क्लियर हुआ? तो थाउजेंड में यस लगेगा, पोस्ट में भी यस लगेगा, और इज को क्या कर देंगे, आर कर देंगे। क्लियर? अगर क्लियर है तो जी वाई Ghanshyam Singh यस, अगर गाइज क्लियर नहीं है G N Ghanshyam Singh no, comment box में यस यस यस। चलिए यहाँ पे क्या करेंगे इस क्वेश्चन लीजिए तो क्या लिखा है, two lakhs of people part A attended the meeting part B held in parade ground part C no error part D. Guys क्या करने वाले हैं, कमेंट बॉक्स में, कमेंट बॉक्स में सभी बच्चे बताएंगे। चलिए कहाँ पे एरर है कि नो एरर है, मैंने आपकी टाइमिंग स्टार्ट कर दी है guys. Yes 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 yes. चलिए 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 चलिए, किस पार्ट में एरर लग रहा है गाइज? ये ना मैं थोड़ा कॉन्सेप्ट बताता हूँ आपको, यहाँ पे ध्यान देंगे, यहाँ पे ध्यान देंगे सभी बच्चे, स्क्रीनशॉट भी लेते जाएंगे। और पीडीएफ के लिए तो मैंने नंबर आपको दे दिया है गाइज, क्या nine six two five, nine six two five eight triple one two five, यहाँ पे कॉल भी कर सकते हैं अगर कोई डाउट है तो। यहाँ पे पीडीएफ भी अवेलेबल है गाइज। क्या लिखा है, डजन, डजन स्कोर ग्रॉस, वही जो प्रीवियस यूनिट थी वही है ना गाइज, ग्रेट ग्रॉस। मैंने सब यूनिट का ना लिख भी दिया है कि किस यूनिट में कितना वो आ, होता है। स्मॉल ग्रॉस, फिर गाइज हंड्रेड है, थाउजेंड है, लाख है, करोड़ है, मिलियन, बिलियन। इनके पहले अगर कोई आर्टिकल ए या एन आ जाए या जो न्यूमरल एडजेक्टिव है गाइज वन टू थ्री फोर आ जाए तो उपरोक्त शब्दों का प्रयोग सिंगुलर में किया जाएगा, भी ध्यान देंगे। वन रहेगा तब भी लाख होगा, टू रहेगा तब भी लाख ही होगा, वन रहेगा तब भी थाउजेंड है, टू रहेगा तब भी थाउजेंड है, उसमें यस नहीं लगेगा, ये उसमें यस बिल्कुल भी नहीं लगेगा, यस नहीं लगाते हैं, यस नहीं जोड़ते हैं, लेकिन इनके बाद आए हुए नाउन को प्लूरल नंबर में रखते हैं, ठीक है, और प्लूरल वर्ब का प्रयोग किया जाता है। और यदि उपरोक्त शब्दों के पहले न्यूमरल एडजेक्टिव ये नहीं आता है तो इन शब्दों के अंत में यस लगाते हैं और इनके बाद ऑफ का प्रयोग करते हैं और नाउन को प्लूरल करते हैं। अभी तो हम लोग सीखे थे, इस वाले कॉन्सेप्ट को सीखे थे। इसके पहले हम लोग क्या सीखे थे कि ये जो यूनिट है जैसे हंड्रेड हो गया, एग्जाम में आपको क्या आता है, डजन आएगा, हंड्रेड आएगा, थाउजेंड आएगा, ठीक है, लाख आएगा। तो ये जो यूनिट हैं अगर इनके पहले कुछ भी ए एन या वन टू थ्री नहीं लगा है तो ये प्लूरल होंगे, ये प्लूरल होंगे और आगे नाउन प्लूरल होगा, वर्ब भी प्लूरल होगा, इसको हम लोग अभी भी सीखे हैं। लेकिन अगर इनके पहले गाइस, अगर ये जो यूनिट है, डजन है, हंड्रेड है, थाउजेंड है, लाख है, करोड़ है, अगर इनके पहले आर्टिकल ए या एन आ गया या न्यूमरल एडजेक्टिव आ गया तो फिर ये जो यूनिट है, जो डजन है, हंड्रेड है, थाउजेंड है, लाख है, करोड़ है, इसमें एस नहीं लगाएंगे। इसमें आगे तो आगे चीज़ें वही हैं, आगे जो नाउन आएगा वो प्लूरल होगा, आगे गाइस नाउन को क्या करेंगे, प्लूरल करेंगे, आगे वर्ब भी प्लूरल होगा, लेकिन इनमें एस नहीं ऐड होगा। यहाँ पे देखिएगा इस क्या है, ये ten thousand aspirant was available, guys ये रॉन्ग है, क्योंकि देखिए अब की हम लोग जो पढ़ रहे हैं इसके पहले कॉन्सेप्ट क्या था कि ये जो थाउजेंड्स लिखा हुआ है इनके पहले क्या था, ये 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 नंबर नहीं था, ये नंबर नहीं था, तो जब नंबर आएगा तो इसमें पहले ये सट जाएगा, इसमें ये सटेगा, और ये नाउन, ये नाउन तो प्लूरल होगा और ये वर्ब भी क्या होगी, ये वर्ब भी प्लूरल होगी गाइज, है ना। अब जरा सेकंड देखिए, टेन थाउजेंड एस्पिरेंट वर अवेलेबल, ये ठीक है। तो जब, जब ये, ये थाउजेंड के पहले जब नंबर लग जाएगा, ए लग जाए, वन लग जाए, टू थ्री फोर, कोई भी टेन ट्वेंटी कुछ भी लग जाए, तो फिर ये जो थाउजेंड है, ये, ये डी है, डी के बाद यस नहीं ऐड होगा। बाकी इनके बाद जो नाउन होगा प्लूरल होगा, वर्ब प्लूरल होगी, ये ठीक है, लेकिन यहाँ पे यस नहीं ऐड करेंगे, ध्यान देंगे। अब देखिए क्या है, thousand of aspirant was available का ये रॉन्ग है। अब, अब देखिए क्या, अच्छा अच्छा ये, ये यही चीज़ ध्यान देना, यही चीज़, एक सेकेंड रुकिए, मैं कंपेरिजन करा दूँ, मैं कंपेरिजन करा दूँ तो फिर अभी आपका क्लियर हो जाएगा। यहाँ पे ध्यान देंगे, ये, ये, ये जो टेन थाउजेंड है गाइस, ये, ये रॉन्ग है, ठीक है। लेकिन, लेकिन ये अगर गाइज मैं यहाँ कर दूँ thousands of aspirants were available, अब ये राइट है। तो आप कह रहे हैं कि सर एक बार आप थाउजेंड में यस लगा दे रहे हो, फिर राइट कर दे रहे हो, एक बार यस लगा रहे हो रॉन्ग कर रहे हो। गाइस पता है क्यों रॉन्ग हो रहा है, क्योंकि यहाँ थाउजेंड के पहले ये नंबर है, ये टेन नंबर, लेकिन इस थाउजेंड के पहले कोई नंबर नहीं। तो गाइस ये जो यूनिट है डजन है ना, डजन है, हंड्रेड है, यहाँ पे ध्यान देंगे, डजन है, हंड्रेड है, थाउजेंड है, लाख है, करोड़ है। अगर इनके पहले कोई नंबर नहीं है तो फिर ये प्लूरल में होंगे गाइस, फिर ये प्लूरल में होंगे, फिर ये प्लूरल में होंगे। आगे ये, ये नाउन तो कॉमन है, ये तो प्लूरल होगा, ये वर्ब भी कॉमन है, ये दोनों में प्लूरल होगा गाइस। बस यही आपको ध्यान देना है कि जब, जब ये जो, ये जो डजन, हंड्रेड, थाउजेंड, लाख आ रहे हैं, इनके पहले अगर कोई नंबर आ गया one two three four A one कुछ भी टेन ट्वेंटी, तो फिर इसमें यस नहीं लगाना, बस। और दोनों चीज़ें कॉमन है गाइस। क्लियर हुआ? अगर क्लियर हुआ तो जी Y Ghanshyam Singh yes guys, अगर क्लियर नहीं है तो G N Ghanshyam Singh no type करिए कमेंट बॉक्स में। मैं एक बार और एक्सप्लेन कर देता हूँ। ये जो सामने यूनिट है डजन, हंड्रेड, थाउजेंड, लाख, करोड़, अगर गाइज इनके पहले कोई भी number A one two three four ten twenty आ गया फिर इसमें यस नहीं ऐड होगा, और अगर नहीं आया तो यस ऐड होगा गाइज, है ना। अब जरा अपने प्रीवियस क्वेश्चन पर आइए गाइज। ये देखिए ये लाख है, ये आपका नंबर हो गया। तो अभी मैंने क्या बताया कि जब इस यूनिट के पहले यहाँ नंबर आएगा, यहाँ पे कोई भी नंबर आ जाए, ए आ जाए, वन आ जाए, टू थ्री फोर ट्वेंटी कुछ भी आ जाए, तो फिर इसमें यस नहीं लगेगा, है ना। ध्यान समझिएगा, इसमें आपको यस नहीं ऐड करना है। तो टू लाख होगा, टू लाख्स नहीं होगा, टू लाख होगा। तो पार्ट ए में एरर है, है ना, पार्ट ए में एरर है गाइस। कुछ वन डे एग्जाम में हमको केवल एरर ही स्पॉट करना होगा, तो केवल अगर एरर स्पॉट करना हो तो गाइस पार्ट ए में एरर है, लेकिन अब अगर मेंस को आंसर राइटिंग करनी होगी तो पता क्या करना होगा आपको, बहुत काम है गाइस। पता मैं पार्ट ए को मेंस की आंसर राइटिंग गाइस कर रहा हूँ पूरा पूरा यहाँ पर टू, मेरे साथ आप लोग भी करिए तो मैं बोलूँगा नहीं। ये गाइस ये अच्छा पता है ये, ये प्रीपोजिशन ऑफ भी आप इसको भी रिमूव कर देंगे, टू लाख पीपल ये ठीक है, टू लाख पीपल ये, क्योंकि गाइस पता है अब, अब टू थाउजेंड आप स्टूडेंट नहीं होता, टू थाउजेंड स्टूडेंट होगा, टू थाउजेंड स्टूडेंट्स होगा, लेकिन टू थाउजेंड्स ऑफ स्टूडेंट ये नहीं होता। तो यहाँ ऑफ की कोई जरूरत, ऑफ कब लगता अगर ये टू हट जाए, ये टू हट जाए ना, ये नंबर जैसे ही हट जाए तो ये, ये अब ये राइट हो जाएगा, लाख्स ऑफ पीपल ये ठीक है, लेकिन जैसे यहाँ कोई नंबर आएगा तो यहाँ प्रीपोजिशन ऑफ को भी आपको हटाना पड़ेगा, यहाँ से यस भी हटा देना पड़ेगा, और ये नाउन गाइज प्लूरल है ना, ये नाउन प्लूरल है, और फिर वर्ब तो यहाँ कुछ है नहीं, बस ये ठीक है, ये तो, ये तो पास्ट टेंस है तो ये ठीक है गाइज। यहाँ तो उस तरह से पास्ट टेंस जो है ना सिंपल पास्ट, वो तो सेकेंड फॉर्म सिंगुलर और प्लूरल दोनों के लिए समान ही होता है। क्लियर हो गया? अब तो क्लियर हुआ? क्लियर है तो जी वाई कमेंट बॉक्स में, अगर ये क्लियर है तो जी वाई टाइप करिए Ghanshyam Singh यस, और अगर क्लियर नहीं है जी एन, वैसे बहुत सिंपल है गाइस, जी वाई हो गया और जी एन नहीं हो गया, Ghanshyam Singh नहीं हुआ, तो गाइस पता चल गया ना कि ये, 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 ये लॉ, पहली बात तो यस हटाएंगे, क्यों? क्योंकि इनके पहले नंबर आ गया, और फिर प्रीपोजिशन ऑफ भी रिमूव कर देंगे, फिर आपका ठीक है, ये, ये नाउन प्लूरल है, वर्ब तो ये सेकेंड फॉर्म का सिंगुलर प्लूरल दोनों के लिए एक ही होती है। क्लियर? चलिए और क्वेश्चन थोड़ा लीजिए, मैं आपकी टाइमिंग भी स्टार्ट कर देना होगा। क्या लिखा है, thousand of people were forced to migrate from rural to urban areas in search of, in search of job. Part C है, नो एरर पार्ट डी है। अब की क्या करेंगे, अब की गाइस क्या करने वाले हैं, कमेंट बॉक्स में फटाफट करिए। मैंने आपकी टाइमिंग स्टार्ट कर दी गाइस, मैंने आपकी टाइमिंग स्टार्ट कर दी है गाइस, कमेंट बॉक्स में तेज़ी से करेंगे। Yes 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 guys, guys पता है अब की क्या हो रहा है, अब की थाउजेंड के पहले कोई नंबर नहीं है, थाउजेंड के पहले कोई नंबर नहीं है। तो गाइज मैंने अभी तो बताया, पहला कॉन्सेप्ट यही था ना कि जब जो डजन आ गया, हंड्रेड आ जाए, थाउजेंड आ जाए, लाख आ जाए, करोड़ आ जाए, इनके पहले कोई नंबर नहीं है। तो फिर इनमें क्या करेंगे, अगर आप देखा जाए तो गाइज पार्ट ए में एरर है, है ना, पार्ट ए में एरर है, इसमें आप क्या करेंगे, पहली बात तो यस लगा देंगे और आगे जो नाउन आएगा, ये, ये नाउन आएगा, है ना, इस नाउन का नंबर गाइज क्या होगा, प्लूरल होगा, तो पीपल तो प्लूरल ही है। फिर आगे क्या होगा, वर्ब आएगी, इसका नंबर भी क्या होगा, प्लूरल। क्यों? क्योंकि इतना हमारा जो subject है, ये subject, ये subject का नंबर प्लूरल है तो वर्ब प्लूरल होगी। तो गाइज पता है ये, ये तो ठीक था, पीपल भी ठीक था, ये वर्ब भी ठीक था, लेकिन यहाँ थाउजेंड में क्या लगेगा, यस लगेगा। लेकिन अगर इसी के पहले कोई नंबर आ जाता तो फिर यस नहीं लगाते। अगर ए आ जाता, वन आ जाता, टू, थ्री, कोई भी नंबर, तो यहाँ यस नहीं लगता। क्लियर? अगर ये क्लियर है तो जी वाई Ghanshyam Singh यस, नहीं क्लियर है G N Ghanshyam Singh no type करिए कमेंट बॉक्स में। चलिए चलिए चलिए, और गाइस क्वेश्चन लीजिए थोड़ा। तो क्या लिखा है, thousand was killed in the earthquake that took place last year, part C और फिर नो एरर पार्ट डी गई। सिंपल है, कर सकते हैं आप, कर सकते हैं, एकदम सिंपल है एकदम। चलिए स्पीड बढ़ाइए, अब तो, अब तो कर सकते हो guys. Yes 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 yes. अच्छा तो आप लोग कह रहे हैं कि सर <laughs> मैं भी बोलूँगा नहीं किस पार्ट में एरर है, आप लोग करते रहिए। तो आप लोग कह रहे हैं सर पार्ट ए में एरर है, आपका आंसर बिल्कुल राइट है गाइस, पार्ट ए में ही एरर है। मेंस की आंसर राइटिंग हो जाए, मेंस की आंसर राइटिंग हो जाए गाइस, फटाफट कमेंट बॉक्स में करके दिखाइए मेंस की answer writing. Yes yes yes. अच्छा ये वर्क कर दें, वाज को वर्क कर दें क्या? देखिए मैं भी कर रहा हूँ, मैं भी कर रहा हूँ मेंस की आंसर राइटिंग, लेकिन मैं बोलूँगा नहीं और आप लोग मेरा कॉपी मत करिए, हम लोग करने के बाद मैच करेंगे। गाइस देखिए मैंने कर लिया, क्या होगा पता है? देखिए थाउजेंड के पहले कोई नंबर नहीं है, ए वन या टू थ्री ट्वेंटी कोई नंबर नहीं है, तो फिर इसको, इसका मतलब इसमें एस लग जाएगा और इसमें एस लगेगा, है ना पहला। और, और जब एस लगेगा तो ये जो वर्ब है, ये जो वर्ब है, वर्ब क्या हो जाएगा, ये वर्ब प्लूरल होगी। अभी है क्या, अभी ये सिंगुलर है, तो फिर आप क्या करेंगे, वर्ब कर देंगे, तो आपकी मेंस की आंसर राइटिंग क्या हो जाएगी, thousands were killed in the earthquake that took place last year. अब गाइज क्लियर हो गया? क्लियर है तो जी वाई Ghanshyam Singh यस, अभी भी नहीं क्लियर है जी एन, वैसे क्लियर हो जाएगा, मैं क्वेश्चन कराता जा रहा हूँ, बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आइए, यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे लिखा है थाउजेंड्स वर किल्ड। अब तो ठीक है, ये पार्ट तो ठीक है, तो नो एरर। आपकी तो पिछले क्वेश्चन में गाइस क्या था, प्रीवियस क्वेश्चन में यहाँ पे यस भी नहीं था और ये वॉज, वॉज था, तो अब तो ठीक है, अब तो यस भी हो गया और वॉज को आपने वर से रिप्लेस कर लिया, तो क्या अब ये ठीक है?
क्या अब नो एरर लेंगे? <laughs> अच्छा नो एरर ले ले, ठीक है। कुछ बच्चे कह रहे सर नो एरर हो गया, क्योंकि अब तो ये, ये, ये तो ठीक हो गया। गाइस जानते हैं ये तो ठीक हो गया, बिल्कुल ये ठीक है। थाउजेंड के पहले कोई नंबर नहीं, आपने यस लगा दिया, ठीक किया। तो जब यस आपने लगाया तो ये जो subject है, ये subject आपका क्या हो गया, ये subject प्लूरल हो गया। तो वर्ब आपकी क्या होनी चाहिए, प्लूरल होनी चाहिए। अभी है क्या प्लूरल है भी, एकदम ठीक है, एकदम मैच है। लेकिन पता है अर्थक्वेक के पहले क्या लगता है, यहाँ पे आइए थोड़ा, द प्लस अर्थक्वेक, अर्थक्वेक के पहले आर्टिकल द लगता है। The earthquake came last year, the earthquake, the earthquake, ये ध्यान रखेंगे इस, ये ध्यान रखेंगे द अर्थक्वेक, ठीक है। तो अब यहाँ पे अच्छा गाइस, जब देखिए यहाँ पे क्या है, ये तो ठीक है, थाउजेंड्स वर किल्ड, ये तो एकदम ठीक है, लेकिन पता है इन अर्थक्वेक आगे यहाँ आर्टिकल द मिसिंग है। और प्रीवियस क्वेश्चन में आई गए, प्रीवियस क्वेश्चन में आई जरा, यहाँ पे, यहाँ पे देखिए अर्थक्वेक के पहले द लगा हुआ था, देखिए द अर्थक्वेक, तो यहाँ पार्ट भी राइट था, लेकिन पार्ट ए में subject और वर्ब एग्री नहीं कर रहे थे, यहाँ पे आपको इंप्रूवमेंट करना था। लेकिन नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या हुआ, subject और वर्ब एग्री किए लेकिन आर्टिकल मिसिंग था, तो पार्ट बी में गाइज एरर है, क्या कर देंगे, in the, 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 in the earthquake. Clear हो गया गाइज? अगर क्लियर है तो जी भाई Ghanshyam Singh यस, अगर गाइज क्लियर नहीं है जी एन टाइप करिए Ghanshyam Singh no comment box में, yes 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 guys. चलिए यहाँ पे ये क्वेश्चन लीजिए गाइज, ये क्या लिखा है, twenty kilometres are not a great distance in these days of fast moving vehicle. क्या करेंगे गाइज, करना क्या है पता है, ये आपको ये बताना है कि ये जो अंडरलाइंड और बोल्ड जो पार्ट है are not a great distance, ये रिप्लेस करना चाहते हैं, इज नॉट से लेना चाहते हैं, are not too great, aren't proving a great, are अगर आपको लगता है कि ये ठीक है तो आप नो इम्प्रूवमेंट, मतलब आपका ऑप्शन डी होगा। तो क्या कह रहे हैं आप, जो ट्वेंटी किलोमीटर्स के बाद ये जो वर्ब आर लग रही है ठीक है कि इज लेंगे कि आर लेंगे, लेकिन आर के लिए गाइस, आर के लिए और भी ऑप्शन है, ये तो खुद ही है, नो इम्प्रूवमेंट भी है, यहाँ भी बी में भी आर है, सी में भी आर है, ए में ए है, ए में ई जगह है। चलिए मैं एक बार ना कॉन्सेप्ट क्लियर कर देता हूँ गाइस। यहाँ पे सभी बच्चे स्क्रीनशॉट ले लेंगे, सभी बच्चे स्क्रीनशॉट ले लेंगे। गाइस जानते हैं जब कोई रकम है, अमाउंट है, डिस्टेंस है, क्वांटिटी है, टाइम है, वेट है, हाइट है, ये सिंगुलर प्लूरल दोनों subject होंगे, ये ध्यान देंगे, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जब आप एस्से राइटिंग करेंगे तभी भी ध्यान देना, अगर कोई अमाउंट है, रकम, अमाउंट, डिस्टेंस है, क्वांटिटी है, टाइम है, वेट है, हाइट है, ये सिंगुलर प्लूरल दोनों Subject होते हैं। कब सिंगुलर है कब प्लूरल मैं बता रहा हूँ गाइस। जब कार्डिनल एडजेक्टिव वन टू थ्री कुछ भी आ जाए और किसी भी प्लूरल नाउन की, प्लूरल नाउन के साथ आते हैं, तो अगर निश्चित हो जाए वो, वो एक फिक्स बता रहे हैं। अगर गाइस फिक्स अमाउंट हो गया, फिक्स डिस्टेंस है, फिक्स्ड क्वांटिटी है, फिक्स्ड टाइम है और फिक्स्ड वेट है, फिक्स्ड हाइट है, तो ये एक यूनिट होते गाइस, वन यूनिट होते हैं, इसीलिए ये सिंगुलर Subject होंगे, है ना, ये सिंगुलर Subject होंगे। और जब सिंगुलर Subject होगा, इनके साथ जो वर्ब आएगी वो भी क्या होगी, सिंगुलर ही होगी, ये ध्यान देंगे, ये सिंगुलर होगा गाइस। और अगर समझ में आ रहा है ना, अगर इनको वन यूनिट मान लिया गया, मतलब ऐसा सेंटेंस बनना जिसमें दिखाया जा रहा है कि एक ही यूनिट है, तो फिर ये सिंगुलर होगा, फिर ये सिंगुलर होगा। और अगर लगता है अलग अलग यूनिट, अलग अलग यूनिट हो, हो रहा है तब प्लूरल होगा, तब फिर प्लूरल Subject होगी। अब गाइस देखेंगे, ध्यान देंगे, hundred rupees are a very small amount for this work. Guys पता है ये जो हंड्रेड रुपीज़ है ना, ये एक यूनिट मान रहे हैं कि ये जो, ये जो वर्क है उसके लिए जो हंड्रेड रुपीज़ है वो स्मॉल यूनिट है गाइस। तो अच्छा, इसमें तो एक यूनिट है ना गाइस, स्मॉल में ये एक ही यूनिट है, हंड्रेड रुपीज़ को वन यूनिट माना गया। तो जब वन यूनिट माना गया है तो फिर आपकी ये वर्ब क्या होगी गाइस, ये वर्ब आपकी सिंगुलर होगी, यही आपको ध्यान देना, ये आपकी वर्ब सिंगुलर होगी, ये आपकी गाइस वर्ब क्या होगी, सिंगुलर। यहाँ है क्या प्लूरल है, तो फिर रॉन्ग है, फिर ये रॉन्ग है। इज करेंगे तब hundred rupees is a very small amount, is होगा, इज होगा, क्योंकि ये, ये एक माना गया, हंड्रेड रुपीज को एक मान लिए हैं। क्लियर हुआ, क्लियर हुआ गाइस। तो अगर, अगर, अगर ये कोई अमाउंट है, कोई डिस्टेंस है, कोई क्वांटिटी है, टाइम है, वेट है, हाइट है, ये सिंगुलर प्लूरल दोनों होंगे। अगर उनको सेंटेंस में वन यूनिट माना गया तो सिंगुलर होंगे, वर्ब सिंगुलर होगी। और अग-, अगर यूनिट अलग अलग है, डिफरेंट डिफरेंट यूनिट करके वो, वो, वो काउंट किया जा रहा है, तो फिर वो, वो जो यूनिट होगी प्लूरल होगी, फिर वर्ब क्या होगी, वर्ब भी प्लूरल होगी। अब गाइज यहाँ पे आप लोग आइए, यहाँ पे ध्यान देंगे, यहाँ पे आप लोग ध्यान दीजिए, यहाँ पे क्या कहा जा रहा है कि twenty kilometres guys, twenty kilometres are not a great distance in these days of fast moving vehicle. तो गाइज ये क्या कह रहा है, क्या ट्वेंटी किलोमीटर्स आप एक एक किलोमीटर चल रहे हैं कि इस ट्वेंटी किलोमीटर्स को आपने एक यूनिट मान लिया है? अगर ये ट्वेंटी किलोमीटर आप कवर कर रहे हो, है ना, कवर कर रहे हो एक एक किलोमीटर करके, तब तो अलग-अलग डिफरेंट यूनिट हो जाएगा, तब तो ये प्लूरल होगा। लेकिन अगर आपको एज ए होल बता रहे हो, twenty kilometre as a whole बता रहे हो कि यार, अ, आज का जो फास्ट मूविंग व्हीकल है इसमें ट्वेंटी किलोमीटर जो है वो बड़ा डिस्टेंस नहीं है एज ए होल। तो गाइस जब एज ए होल बताएंगे, कलेक्टिवली बताएंगे, वन यूनिट मांग लेंगे, तो फिर क्या हो जाएगा, सिंगुलर हो जाएगा। तो जब आपका Subject सिंगुलर होगा, है ना, आपका जब गाइस Subject सिंगुलर होगा तो फिर आपकी जो वर्ब होगी, वर्ब ये वर्ब जो क्या होगी, वर्ब भी क्या होगी गाइस, सिंगुलर होगी। अभी है क्या प्लूरल, इसका मतलब नो इंप्रूवमेंट क्या है, रॉन्ग है, आर नहीं होगा। तो अगर यह कॉन्सेप्ट आपको आ गया तो फिर यहाँ भी आर है, बी भी नहीं होगा, फिर सी में भी आर है, सी भी नहीं होगा, तो फिर बचा क्या, ए, ए बचा, ए में इज है, यही होगा। गाइस क्लियर हुआ कि जो, जो ये डिस्टेंस है इसको एज ए होल मानकर वन यूनिट अगर आप बता रहे हो, अगर आप वन यूनिट बता रहे हो तो ये जो Subject ट्वेंटी किलोमीटर्स दिख रहा है, दिखने में Subject प्लूरल है बट एज ए होल आप बता रहे हो, ट्वेंटी किलोमीटर एज ए होल बता रहे हो, आप एक एक किलोमीटर कवर नहीं कर रहे हो, आप वॉक नहीं कर रहे हो, एक एक किलोमीटर कवर कर रहे हो, एज ए होल बता रहे हो, तो फिर Subject सिंगुलर, तो फिर वर्ब क्या होनी चाहिए, सिंगुलर होनी चाहिए। अभी है क्या प्लूरल गाइस, आपका ए आंसर राइट है। क्लियर? अगर गाइस क्लियर है तो जी वाई टाइप करिए Ghanshyam Singh एस, और गाइस अगर क्लियर नहीं है जी एन टाइप करिए Ghanshyam Singh no कमेंट बॉक्स में। गाइस एकदम डन है। अभी और क्वेश्चन करेंगे, क्या करेंगे यहाँ पे, टेन kilometre is a long way, a long distance to walk guys, क्या करेंगे, part C no error, part D है। Yes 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 yes, comment box में यस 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 यस। अब यही आपको गाइस देखना है कि जो टेन किलोमीटर्स है इसको एज ए होल मान रहे हो, वन यूनिट मान रहे हो कि अलग अलग मान रहे हो। Yes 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 <laughs> guys जानते हैं क्या, मैं मैं क्लियर कर रहा हूँ, पहले आप समझिए। जैसे ये, ये क्या कह रहे हैं कि ट्वेंटी जो किलोमीटर्स है एक लंबा डिस्टेंस वॉक करने के लिए, तो पता है ये एज ए होल है। आप एक ना एक फार्मूला एक कॉन्सेप्ट बता रहे हो कि यार जो टेन किलोमीटर्स है वो टहलने के लिए एक लंबी डिस्टेंस होती है, ये लंबी दूरी होती है, तो एज ए होल आप, आप वॉकिंग नहीं कर रहे हो, कहाँ आप कर रहे हो, आप वॉक करने के लिए बता रहे हो कि वॉकिंग के लिए एक, एक लंबी डिस्टेंस होती है, तो एज ए होल आप देख रहे हो, आप बिल्कुल नहीं वॉक कर रहे हो। अगर आप वॉक करते एक एक किलोमीटर वॉक करते हुए जाते वॉक तो, तो फिर ये अलग अलग हो जाता, तो फिर ये अलग जब ये, ये यूनिट अलग अलग हो जाएगी तो फिर ये प्लूरल हो जाती, तब फिर वर्ब प्लूरल होता। लेकिन अभी क्या, अभी पूरी, पूरी जो यूनिट है टेन किलोमीटर दिखने में प्लूरल है, लेकिन आप पता है क्या, आप एज अ होल ले रहे हो, एज ए होल मतलब वन यूनिट हो गया कि जो टेन किलोमीटर्स है वो एक टहलने के लिए लंबी दूरी होती है। तो गाइस पता है जब एज होल लेंगे तो आपका जो Subject होगा, Subject होगा इसका नंबर क्या होगा, सिंगुलर होगा, तो फिर जो ये वर्ब है, वर्ब भी क्या होगी, सिंगुलर होगी गाइस। अभी है क्या, अभी भी सिंगुलर है, तो फिर सेंटेंस क्या है गाइस, ये नो एरर है, ये राइट सेंटेंस है। इसको आप ध्यान देना, कभी भी जब आप डिस्टेंस, क्वांटिटी, अमाउंट, हाइट, इन सब चीज़ों को जब यूज करेंगे, जब कलेक्टिवली यूज होगा एज ए होल सब मिलाकर एक आप बता रहे हो एक ऐसे, तो फिर ये, ये सिंगुलर होगा और वर्ब भी क्या होगी, सिंगुलर होगी, फिर सेंटेंस राइट है। चलिए क्लियर है तो जी वाई, अगर क्लियर है guys G Y Ghanshyam Singh S, अगर गाइस क्लियर नहीं है G N Ghanshyam Singh no, comment box में।
वैसे गाइस डन है। फिर क्वेश्चन लीजिए तो क्या है, ten miles dot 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 a long way to walk. चलिए चलिए गए टेन माइल्स। अब आप क्या खुद आप वॉक कर रहे हो कि एक कॉन्सेप्ट बता रहे हो गाइस? क्या आप खुद वॉकिंग कर रहे हो कि एक कॉन्सेप्ट? अगर खुद वॉकिंग कर रहे हैं आप खुद वॉकिंग, तब तो टेन माइल्स ये सेपरेट यूनिट हो जाएगी। लेकिन अगर आप एक कॉन्सेप्ट बता रहे हो, एक, एक फैक्ट्स बता रहे हो, एक इन्फॉर्मेशन दे रहे हो केवल, तो फिर ये अब मैं नहीं बताऊंगा क्या होगा, अब आप लोग समझिए कौन सा ऑप्शन सही है गाइस। पता है कौन सा ऑप्शन सही? पहले मैं एक्सप्लेन कर दूंगा। जानते हैं ten miles, ten, ten mile dot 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 along, ये कह रहे हैं टहलने के लिए, टहलने के लिए जो टेन माइल्स है ये लॉन्ग वे है। इसका मतलब आपने एक कॉन्सेप्ट बता दिया, आपने एक कॉन्सेप्ट बता दिया कि यार टेन माइल जो है लॉन्ग, आप टहल नहीं रहे हो, एक एक किलोमीटर या एक एक वन मन माइल आप कवर ही नहीं कर रहे हो, आप एक कॉन्सेप्ट बताए। जब आप एक कॉन्सेप्ट बताए आपने तो फिर पता है क्या हो गया, ये जो टेन माइल्स है गए ये, ये कलेक्टिवली आपने बता दिया एज ए होल, तो ये वन यूनिट है, ये सिंगल यूनिट है। जब आपका यूनिट सिंगल है तो फिर आपकी वर्ब भी क्या होगी गाइस, सिंगुलर होगी ना, ये सिंगुलर होगी। तो सिंगुलर के लिए अब आप देख पा रहे हैं यहाँ भी आर है, यहाँ भी आर है, यहाँ भी आर, ये सब प्लूरल है, ये सब प्लूरल है, केवल बी ही है जो सिंगुलर है, यही आपका राइट आंसर है। क्योंकि टेन माइल्स आप एक कॉन्सेप्ट बता रहे हो कि यार जो टेन माइल्स की जो वो दूरी है वो लॉन्ग वे है, आप एक एक करके नहीं कवर कर रहे हो। अभी मैं क्लियर कर रहा हूँ, अभी मैं क्लियर करूंगा कि कैसे एक एक किलोमीटर या एक एक माइल्स कैसे आप कवर करते हो, तब वो, तब वो सेपरेट यूनिट होगी, और फिर वो Subject प्लूरल होगा, फिर वर्ब भी प्लूरल हो जाएगी। लेकिन यहाँ टेन माइल्स को आपने एज ए होल बताया है कलेक्टिवली, तो फिर ये टेन माइल्स दिखने में तो टेन भी है माइल्स भी है, टेन और माइल्स दोनों है, यहाँ यस भी लगा है, प्लूरल है, लेकिन कलेक्टिवली बताएंगे सिंगुलर होगा, फिर वर्ब आपकी क्या होगी, सिंगुलर होगी। तो सिंगुलर वर्ब गाइस क्या है, इज है, इज लेंगे। क्लियर? अगर गाइस क्लियर है तो जी वाई टाइप करिए, क्लियर नहीं तो जी एन टाइप करिए कमेंट बॉक्स में। तब तक मैं दूसरा क्वेश्चन लेता हूँ। हाँ, आज ध्यान देंगे, आज हम लोग का चलने वाला synthesis A to Z start today twelve December for all competitive exam guys. CSC तो कवर करेगा, सीएससी के अलावा और भी एग्जाम को कवर करता हुआ चलेगा। ये ट्वेल्व टू थ्री पी एम ये बिल्कुल फ्री लाइव क्लास है। जो बच्चे नए होंगे Unacademy का ऐप इंस्टॉल कर लेंगे और ये मेरा कोड S P G H A N आप ज़रूर यूज करेंगे तो आप मेरा भी लाइव क्लास फ्री देख सकते हैं और अदर एजुकेटर के लाइव क्लासेज बिल्कुल आप फ्री देख सकते हैं। ये Unacademy के लर्निंग ऐप पर होगा और वहाँ पे मुझे Ghanshyam Singh को upsc CSE में जाएंगे, एसएससी नहीं सीएससी में जाके Ghanshyam Singh को सर्च करके फॉलो कर लेंगे तो फिर ये क्लास आपको बिल्कुल फ्री मिल जाएगी। तो आज सभी बच्चे ध्यान देंगे, ट्वेल्व पी एम पर कनेक्टेड हो जाएंगे सभी बच्चे। और गाइस टेंस का महाकुंभ, टेंस ए टू जेड एकदम फिनिश होने वाला है, इसमें पूरा टेंस कवर किया जाएगा और previous year question, new question भी होंगे। ये भी फ्री लाइव क्लास है, कोड आप जरूर यूज करें S P G H N. जब भी अगर नए बच्चे आप हैं, Unacademy का ऐप इंस्टॉल नहीं है तो ऐप इंस्टॉल करिए, उस समय आपसे एक कोड मांगा जाएगा S P G H N, ये मेरा कोड है, आप ज़रूर यूज करें ताकि मुझसे भी आप जुड़ पाएंगे गाइस, है ना। तो ये, ये टेन टू फोर है गाइस। संडे को, संडे को टेन ए एम को स्टार्ट होगा, फोर ए एम सिक्स आवर का, सिक्स आवर का क्लास होगा। यहाँ आप जानते हैं हम लोग टेंस तो करेंगे, टेंस के साथ साथ अगर टाइम मिला तो थोड़ा नाउन भी, पार्ट ऑफ स्पीच नाउन भी स्टार्ट करेंगे इसी क्लास में गाइस। और ये Unacademy के लर्निंग ऐप पर होगा, Ghanshyam Singh को सर्च करके कहाँ upsc CSE में सर्च करके फॉलो कर लेंगे, ये क्लास मिल जाएगा गाइस। यहाँ पे क्वेश्चन गाइस क्या लिखा है, ten years has passed since she came here, no error part D. अब क्या करेंगे, चलिए बताइए क्या करने वाले हैं। Yes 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 guys, अगर आपने थोड़ा भी माइंड यूज कर लिया, अभी जो मैं कॉन्सेप्ट दे रहा था उसी कॉन्सेप्ट पर है, उसी कॉन्सेप्ट पर है, फिर आपका डन हो जाएगा। अच्छा अच्छा, तो आप कह रहे हैं कि सर पार्ट ए ले लो। एक बार गाइस कॉन्सेप्ट देखते हैं। यहाँ पे कॉन्सेप्ट है, क्या लिखा है कि जब cardinal adjective one two plus plural, plural noun किसी बधी हुई, किसी बधी हुई फिक्स्ड जो निश्चित अमाउंट है, डिस्टेंस है, क्वांटिटी है, टाइम है, वेट है, हाइट है, को अलग-अलग यूनिट में बताएं, अलग-अलग यूनिट का बोध हो, तो ये प्लूरल होंगे गाइस। और इनके साथ फिर वर्ब क्या होगी, इनके साथ प्लूरल वर्ब का यूज किया जाता है। अब क्या लिखा है, five lakh rupees is to be distributed among the employees tomorrow. ये गाइस क्या करें कि जो फाइव लाख रुपीज़ है इसको बांटा जाना है, तो जब आप बांटेंगे, बांटेंगे एम्प्लॉयज़ के बीच, तो जब गाइस एम्प्लॉयज़ के बीच आप बांटने वाले हैं तो फिर पता है ये अलग-अलग हो जाएगा ना, ये फाइव लाख रुपीज़ अब एक नहीं रह गया, अलग-अलग करके बटेगा गाइस, है ना। अच्छा गाइस, ये एम्प्लॉय की मैं थोड़ा स्पेलिंग सही कर दूं, ठीक है, ये एम्प्लॉयज़, ठीक है। तो जब गाइज आप बांटेंगे ना, बांटेंगे, जब इसको बांटेंगे, ये आप डिवाइड करेंगे तो अलग-अलग होगा। तो जब यूनिट अलग-अलग होगी तो इसका मतलब ये यूनिट, ये, ये यूनिट गाइज प्लूरल हो जाएगी, क्योंकि एज ए होल है ही नहीं है, आपको बांटना है। तो फिर ये वर्ब क्या होगी, वर्ब भी आपकी क्या होगी गाइज, ये प्लूरल होगी, ये वर्ब भी आपकी क्या होगी, प्लूरल हो गया। क्लियर हुआ, ये प्लू-, ये क्लियर हुआ। अब देखिए ये क्या लिखा है, five lakh rupees are to be. ये देख रहे हैं ये क्यों आर लगाया, ये राइट है गाइस, क्यों, क्योंकि जो फाइव लाख रुपीज़ है ना ये आपको बांटना है, ये, ये एज ए होल नहीं बता रहे हो आप, ये नहीं बता रहे हो कि five lakh rupees is a, big amount, नहीं ऐसा नहीं, एज ए कलेक्टिवली नहीं, इसको अलग अलग करें। तो जब अलग अलग करेंगे तो ये, ये आपका जो Subject है प्लूरल है, तो वर्ब आपको क्या करनी पड़ेगी, प्लूरल करनी पड़ेगी। क्लियर हो गया, Yes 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 yes. और गाइस ये एम्प्लॉयज़ की स्पेलिंग आप लोग ये थोड़ा राइट कर लेंगे, ठीक है, डन है। अच्छा स्क्रीनशॉट ले लेंगे, सभी बच्चे स्क्रीनशॉट ले लेंगे। और पीडीएफ के लिए मैंने बताया है nine six two five eight triple one two five, ये मेरा नंबर है, इस पर आप कॉल भी कर सकते हैं। कोई डाउट है, यहाँ पे पीडीएफ है, करंट अफेयर है, द हिंदू की वोकेबुलरी है, क्लास की नोटिफिकेशन, छोटे मोटे डाउट्स यहाँ पे चलते रहते हैं। और पीडीएफ के लिए टेलीग्राम ग्रुप भी है, let's crack UPSC CSE Hindi भी है, और इंग्लिश विद Ghanshyam सर ये टेलीग्राम ग्रुप पर भी आपको पीडीएफ मिलेगा। स्क्रीनशॉट ले लेंगे। और जो बच्चे सेशन को लाइक और शेयर नहीं किए हैं, सभी बच्चे सेशन को लाइक और शेयर जरूर कर देंगे गाइस, ठीक है। कॉन्सेप्ट क्लियर? अरे यही तो है, अगर, अगर अलग-अलग यूनिट का पता चले, ये जो, ये जो जितना यूनिट आ रही है, जो अमाउंट है, डिस्टेंस है, क्वांटिटी है, टाइम है, हाइट है, वेट है, अगर यूनिट अलग-अलग है तो, तो फिर, तो फिर वो प्लूरल Subject होगा, वर्ब प्लूरल। अगर unit as a whole, collectively as a whole एक बता रहे हैं तो फिर Subject सिंगुलर, वर्ब सिंगुलर हो गया। अब जरा यहाँ पे आइए, यही आपको समझना होगा। ये कह रहे हैं कि टेन ईयर्स हैज पास्ड। अब गाइस पता है टेन ईयर्स क्या हुआ, ये पास हो रहा है, ध्यान समझिएगा, कॉन्सेप्ट है, पास हो रहा है, बीत रहा है, तो एक एक करके बीता, यही आपको समझना है। टेन ईयर्स एक एक ईयर करके बीता है ना, एक एक ईयर करते, जब अब आपने टेन ईयर्स को कलेक्टिवली नहीं लिया, टेन ईयर को अलग अलग कर दिया, टेन ईयर को टेन टाइम में आपने पास कर दिया, तो फिर जब अलग अलग कर दिया तो ये जो टेन ईयर्स है ये आपका Subject गाइज क्या है, कमेंट बॉक्स में बताइए, Subject गाइज क्या है, Subject आपका प्लूरल है, तो फिर ये वर्ब क्या होनी चाहिए, ये वर्ब भी प्लूरल होनी चाहिए। अभी है क्या, सिंगुलर है, तो फिर रॉन्ग है गाइज। तो पता आपको हैज को क्या करना पड़ेगा गाइज, हैज को रिप्लेस करना पड़ेगा किससे, कमेंट बॉक्स में बताइए, कमेंट बॉक्स बताइए, हैज को रिप्लेस किससे करेंगे गाइज, हैव से करेंगे। बिल्कुल आप राइट कह रहे हो, हैव से करेंगे, क्योंकि अगर गाइज पता है, मैं अभी कह दूं, मैं गाइज अभी ऐसे कह दूं, इसी क्वेश्चन को देखिए अभी ये कैसे हो जाएगा, ten years, ten years dot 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 is, is a long time, long time. अब मेरी बात ध्यान समझिएगा, ठीक है। अब की आपने इज लिया, क्यों, क्योंकि <laughs> अब आपने टेन ईयर्स हुआ है, टेन ईयर्स को आपने एज ए होल ले लिया, कलेक्टिवली एज ए होल एक हो गया। आपने कहा कि दस वर्ष का समय ना लंबा समय होता है, दस वर्ष का, तो आप दस वर्ष ऐसे एक एक करके पास नहीं हो रहा, कलेक्टिवली एज ए होल लिए, तो टेन ईयर्स ये इज है और यहाँ टेन ईयर्स गाइज हैव है। यही आपको समझना। इज क्या है, सिंगुलर है, क्यों, क्योंकि आपने टेन ईयर्स को एज होल ले लिया, कलेक्टिवली एक मान लिया कि दस साल का समय एक लंबा समय होता है, एक लंबा समय होता है, ठीक है। तो जब कलेक्टिवली एज ए होल लेंगे तो ये सिंगुलर Subject होगा, फिर वर्ब क्या होगी, वर्ब आपकी सिंगुलर होगी। बट अगर एक एक करके आप बता रहे हैं, ये जो, ये जो यूनिट है ये एक एक वन वन करके अगर हो रहा है तो फिर ये क्या होगा, सेपरेट यूनिट हो रहा है। तो जब सेपरेट यूनिट होगा Subject आपका प्लूरल होगा, फिर वर्ब भी क्या होगी, प्लूरल होगी। देखिए पास हुआ है ना, एक एक साल बीते हैं, एक बार में वन ही ईयर पास होगा, एक ही बार में टेन ईयर्स नहीं पास हो जाएँगे, है ना गाइस, गॉट इट। अगर ये क्लियर है तो जी वाई Ghanshyam Singh यस, और अगर क्लियर नहीं है G N Ghanshyam Singh no, comment box में। चलिए मैं नेक्स्ट क्वेश्चन लेता हूँ गाइस। यहाँ पे क्या करेंगे, hundred kilometres has to be, has to be covered today, part C no error part D. अब आपको समझ में आना चाहिए कॉन्सेप्ट, ये कॉन्सेप्ट पता गाइस, ये कॉन्सेप्ट बिल्कुल आपको समझ में आना चाहिए और आपको आएगा भी, और आपको आएगा भी गाइस। चलिए स्टार्ट करिए, स्टार्ट करिए, क्या करेंगे, yes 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 guys, yes. <laughs> अच्छा बी में गाइस पहले समझिए क्या लिखा है, hundred kilometres has to be covered today, मतलब ये कहना है कि हंड्रेड किलोमीटर्स आज कवर करना है हमको, ये कवर कर लेना है, तो एक एक किलोमीटर कवर होगा ना। जब हंड्रेड किलोमीटर आज आपको कवर करना है तो एक एक किलोमीटर होगा, तो इसका मतलब ये जो यूनिट है हंड्रेड किलोमीटर्स, ये सेपरेट अलग अलग एक एक यूनिट में जाके हो रहा काम। तो जब गाइस ये सेपरेट हो गया है ना, एज ए होल तो बता नहीं रहे हो आप, ये नहीं बता रहे हो कि hundred kilometres is a long distance, ऐसा कुछ नहीं कहा आपने। आपने कहा कि हंड्रेड किलोमीटर्स आज कवर किया जाना है, इसका मतलब एक एक किलोमीटर चलेंगे तभी ना कवर होगा, वेदर आप वॉक कर रहे हो, व्हीकल से हो, कैसे भी हो, लेकिन एक एक किलोमीटर। तो ये सेपरेट हो गया, तो जब सेपरेट हो गया तो आपका subject क्या है, आपका subject प्लूरल है, है ना। तो फिर ये जो वर्ब है, ये वर्ब भी क्या होनी चाहिए, कमेंट बॉक्स में प्लूरल। अभी है क्या, अभी सिंगुलर है, तो आपको करना क्या पड़ेगा, प्लूरल करना पड़ेगा। तो पता क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा हैव हो जाएगा, हैव टू, मतलब हैज को या हैज टू को आपको रिप्लेस करना पड़ेगा किससे गाइज, हैव टू। क्लियर? अगर गाइज क्लियर है तो जी वाई टाइप करिए Ghanshyam Singh वैस, अगर क्लियर नहीं guys G N Ghanshyam Singh no, comment box में। वैसे डन हो गया क्वेश्चन। यहाँ पर गाइज क्या करेंगे, क्वेश्चन आ गया, कॉन्सेप्ट नया है लेकिन वो कॉन्सेप्ट नहीं गाइज, न्यू कॉन्सेप्ट है, ये चेंज हो रहा है। A lot of money part A were spent part B on the Commonwealth Games part C, no error part D guys. चलिए क्या करेंगे कमेंट बॉक्स में, वैसे इजी है ये क्वेश्चन, हम लोग बहुत आसानी से कर सकते हैं। Yes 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 guys, comment box में सही बच्चे फटाफट सही बच्चे कमेंट बॉक्स में बताएँगे गाइस। चलिए स्टार्ट करिए। Yes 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 yes, B part में बिल्कुल आपका आंसर राइट है गाइस। जानते हैं क्या है, चलिए एक बार कॉन्सेप्ट हो जाए गाइस। देखिए अनकाउंटेबल नाउन, जिन बच्चों को अनकाउंटेबल नाउन पता है कमेंट बॉक्स में बताएँ व्हाट इज अनकाउंटेबल नाउन। एक बार मैं कॉन्सेप्ट करा दूं, बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट है अनकाउंटेबल नाउन। कमेंट बॉक्स में सही बच्चे कमेंट बॉक्स में guys, yes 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 yes. अच्छा चलिए मैं भी आपकी हेल्प करता हूँ गाइस। जानते हैं अनकाउंटेबल नाउन क्या होता है, the noun, the noun that can't be counted is called uncountable noun. जो नाउन काउंट नहीं किया जा सकता है अनकाउंटेबल नाउन होता है। For example rice, sugar, honesty, childhood, ये काउंट नहीं किए जा सकते हैं, इसलिए गाइज क्या है, अनकाउंटेबल नाउन है। थोड़ा और मैं क्लियर कर दूं, What nouns come in uncountable noun guys? Uncountable noun में कौन कौन से नाउन इंक्लूड होते हैं? अनकाउंटेबल नाउन में कौन कौन से नाउन इंक्लूड होते हैं गाइज? कमेंट बॉक्स में सही बच्चे, yes yes yes. Uncountable noun में कौन कौन से नाउन इंक्लूड होते हैं या कौन कौन से नाउन आते हैं guys? Yes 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 yes. चलिए मैं बता दूंगा। जानते हैं अनकाउंटेबल नाउन में, अनकाउंटेबल नाउन में नंबर वन मटेरियल इंक्लूड होता है, मटेरियल पदार्थवाचक, और ये है एब्स्ट्रैक्ट नाउन गाइज, भाववाचक। तो जब इन दोनों को आप समझेंगे तो वो कॉन्सेप्ट आप अच्छा कर पाओगे गाइज, ठीक है। अनकाउंटेबल नाउन में क्या इंक्लूड होगा? मटेरियल, पदार्थ और एब्स्ट्रैक्ट। तो गाइज देखिए मटेरियल नाउन में क्या आता है, जैसे है ना जो पदार्थ हैं, राइस हो गया, शुगर है, मनी है, वाटर है, ऑयल है, ये, ये, ये मटेरियल नाउन हो गया। एब्स्ट्रैक्ट में क्या है, भाववाचक में ऑनेस्टी है, चाइल्डहुड है, फ्रेंडशिप है और ये हार्डनेस हो गया। ये अनकाउंटेबल नाउन में मटेरियल और एब्स्ट्रैक्ट आ गया। मैंने कुछ एग्जाम्पल भी दे दिए गए, ये अनकाउंटेबल नाउन है। अब जरा कॉन्सेप्ट देखिए गाइस, अब पता है अगर अलॉट आ गया या अलॉट ऑफ आ गया, अगर इसके बाद अनकाउंटेबल नाउन आता है तो ये हमेशा सिंगुलर ही होगा। अनकाउंटेबल नाउन हमेशा सिंगुलर ही होता है, है ना, अनकाउंट। तो फिर जब सिंगुलर होगा तो फिर इसके लिए वर्ब क्या होगी, सिंगुलर होगी। तो a lot of, a lot of के बाद आपने राइस ले लिया, अनकाउंटेबल नाउन है तो ये सिंगुलर हो गया। तो फिर आगे वर्ब होनी क्या चाहिए, सिंगुलर अभी है क्या प्लूरल, तो ये रॉन्ग हो गया। तो फिर क्या करेंगे, a lot of rice guys, a lot of के बाद ये अनकाउंटेबल नाउन आया, तो ये जो आपका subject है, ओवरऑल जो subject है गाइज, ये subject का नंबर क्या है, subject का नंबर सिंगुलर है। तो फिर वर्ब भी क्या होनी चाहिए, वर्ब भी सिंगुलर होनी चाहिए, ठीक है। अभी है क्या सिंगुलर है, तो फिर ये राइट है गाइज। कॉन्सेप्ट क्लियर, कॉन्सेप्ट अगर क्लियर है तो जी वाई Ghanshyam Singh यस, और अगर क्लियर नहीं गए G N Ghanshyam Singh no, comment box में। वैसे सिंपल है, अरे आपको क्या करना, अलॉट और अलॉट ऑफ के बाद अगर अनकाउंटेबल नाउन आया, मतलब मटेरियल आया, एब्स्ट्रैक्ट आया, तो वो सिंगुलर subject होगा। अब फिर वर्ब क्या होगी, सिंगुलर होगी, बस। तो a lot of rice is available, clear. चलिए अब जरा अपने क्वेश्चन पे आइए। यहाँ पे जो क्वेश्चन आप कर रहे थे ये क्वेश्चन हमारा था गाइस। ये क्वेश्चन क्या है, अलाट ऑफ, ध्यान दें गाइस, अलाट ऑफ ये मनी, तो मनी तो अनकाउंटेबल नाउन है, कंफ्यूज मत होना, मनी अनकाउंटेबल नाउन है, काउंटेबल नहीं। मनी आप काउंट नहीं कर सकते हैं, आप पैसे रुपए डॉलर काउंट कर सकते हैं, लेकिन मनी एक मनी नहीं बोलते, दो मनी नहीं है, तीन मनी नहीं बोलते आप, तो मनी अनकाउंटेबल नाउन है। तो गाइस जब अलाट ऑफ के बाद अनकाउंटेबल नाउन आएगा तो ये आपका जो subject बनाएगा, है ना गाइस, ये subject आपका क्या बनाएगा, subject सिंगुलर बनाएगा। तो फिर ये वर्ब आपकी क्या होनी चाहिए, वर्ब भी आपकी क्या होनी चाहिए, सिंगुलर ही होनी चाहिए। अभी है क्या प्लूरल, तो बी पार्ट में एरर है, आपको क्या करना पड़ेगा गाइस, आपको जानते हैं आपका जो ये वर है इसको रिप्लेस करना पड़ेगा किससे, वॉज से रिप्लेस करना पड़ेगा, क्लियर।
अगर क्लियर है तो G Y Ghanshyam Singh yes, clear नहीं है guys G N Ghanshyam Singh no, comment box में। वैसे क्लियर हो गया होगा। मनी अनकाउंटेबल है, ध्यान देंगे, ये रुपए पैसे डॉलर ये काउंट कर सकते हैं, मनी हम गिन नहीं सकते हैं। एक मनी दो मनी नहीं होता है। अगर आपको एक लैपटॉप लेना, उसने बोला एक मनी दे दो, कितना देंगे आप? आप काउंट ही नहीं कर सकते हो guys, money can not be counted, ठीक है। तो ये अनकाउंटेबल नाउन, फिर ये सिंगुलर, फिर वर्ब सिंगुलर, अभी है क्या प्लूरल रॉन्ग है, क्लियर हो गया गाइस। चलिए अब यहाँ पे थोड़ा और क्वेश्चन करेंगे। हाँ गाइस यहाँ पे क्वेश्चन है, a lot of sugar are available, बहुत सिंपल है, ये हम लोग कर सकते हैं, बहुत सिंपल है guys. A lot of sugar are available, फटाफट इसके लिए तो पता है मैं तो आपको 15 सेकेंड ही देने वाला हूँ आंसर के लिए, 30 सेकेंड बिल्कुल नहीं मिलेगा। चलिए कमेंट बॉक्स में, कमेंट बॉक्स में yes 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 yes. हाँ गाइज बिल्कुल आपका आंसर राइट है, लेकिन मैं भी आंसर बोलूँगा नहीं, क्यों? बिकॉज टाइमर आपका चल रहा है, जैसे ही टाइमर फिनिश होगा मैं आंसर का अनाउंसमेंट कर दूंगा। बिल्कुल गाइज बी पार्ट में एरर है और कुछ बच्चों ने आंसर राइटिंग भी कर दिया गाइज। पता है आर को आपको रिप्लेस करके क्या करना पड़ेगा, इज करना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि आर क्या है, अब शुगर क्या है, अनकाउंटेबल नाउन है। जब, जब अ लॉट ऑफ के बाद अनकाउंटेबल नाउन आएगा तो ये ओवरऑल जो subject है, ये subject, ये subject क्या होगा, ये सिंगुलर होगा, है ना, ये सिंगुलर। तो फिर आगे ये जो वर्ब आ रही है, ये वर्ब का नंबर भी क्या होगा, ये भी नंबर आपका क्या होगा, सिंगुलर ही होगा। अभी है क्या, प्लूरल है, तो आप इसको सिंगुलर कर दो, आर को इज कर दो, हो गया, क्लियर हो गया गाइस, डन। तो अगर डन है तो G Y Ghanshyam Singh yes, नहीं डन है तो G N Ghanshyam Singh no, comment box में। चलिए यहाँ पे क्या करेंगे guys, a lot of students part A are available, no error part D. बहुत सिंपल है, कर सकते हैं हम लोग, हम लोग कर सकते हैं बहुत आसानी से गाइस। यस यस यस, अगर आपको लगता है no error guys, if you think there is no error in this sentence, your option will be D. But if you think, अगर आप सोचते हो कि एरर है तो फिर आपको एरर पार्ट, एरर पार्ट को स्पॉट करना पड़ेगा। चलिए चलिए स्टार्ट करिए। Yes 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 guys, comment box में, कमेंट बॉक्स में फटाफट करेंगे सही बच्चे। Yes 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 yes. चलिए अच्छा एक कॉन्सेप्ट मैं बता दूंगा, जानते हैं अलॉट, अलॉट और अलॉट ऑफ के बाद जब काउंटेबल नाउन आएगा तो वो प्लूरल होता है, वो प्लूरल होता है। तो इसके साथ वर्ब क्या होगी, इसके साथ वर्ब भी गाइज क्या होगी, प्लूरल होगी। क्लियर हुआ? एला, एलॉट और अलॉट ऑफ, अलॉट ऑफ के बाद ना दो ही कॉन्सेप्ट है। अगर काउंटेबल नाउन आ गया तो फिर वो प्लूरल subject होगा, वर्ब प्लूरल होगी। अगर अनकाउंटेबल नाउन आया तो सिंगुलर subject होगा, वर्ब भी आपकी क्या होगी, सिंगुलर होगी गाइज। ये क्या है, a lot of teachers is available. अब ध्यान देंगे गाइज, अ लॉट ऑफ के बाद जो टीचर है ना, टीचर ये काउंटेबल नाउन है, तो ये तो पहली बात प्लूरल होगा।
और फिर ये जो वर्ब होगी, ये वर्ब भी क्या होगी, प्लूरल होगी। तो ये सेंटेंस रॉन्ग है। यहाँ पे देखिए अ लॉट ऑफ के बाद जब काउंटेबल नाउन आएगा तो ये प्लूरल होगा और आगे वर्ब भी क्या होगी, प्लूरल होगी, और यहाँ है क्या, प्लूरल है। तो सेंटेंस नंबर टू गाइज क्या है, राइट है। इसका स्क्रीनशॉट ले लेंगे सभी बच्चे। और पीडीएफ के लिए नंबर है guys nine six two five eight triple one two five, ये, ये व्हाट्सअप नंबर है, यहाँ पे कॉल भी कर सकते हैं, कोई डाउट है। यहाँ पे पीडीएफ, करंट अफेयर, छोटे मोटे डाउट्स, क्लास की नोटिफिकेशन यहाँ मिलती रहेगी। और गाइज जानते हैं पीडीएफ के लिए let's crack UPSC CSE Telegram group भी है और इंग्लिश विद Ghanshyam सर ये भी टेलीग्राम ग्रुप है। जिन बच्चों को टेलीग्राम ज्वाइन करना है ज्वाइन कर सकते हैं, जिनको व्हाट्सअप ज्वाइन करना व्हाट्सअप भी ज्वाइन कर सकते हैं गाइज। और यहाँ बॉयज और गर्ल्स के ग्रुप बिल्कुल सेपरेट हैं, व्हाट्सअप पर तो सेपरेट है, टेलीग्राम में तो सेपरेट नहीं है गाइज, है ना। स्क्रीनशॉट हो गया, क्लियर हो गया कॉन्सेप्ट। अगर गाइज क्लियर हो गया तो जी वाई Ghanshyam Singh एस, नहीं क्लियर है जी एन Ghanshyam Singh नो, वैसे क्लियर हो गया होगा गाइज, क्लियर हो गया होगा। चलिए यहाँ पे देखिए अलाट ऑफ आ गया, ठीक है, स्टूडेंट्स आ गया, ठीक है। तो गाइज जब अलाट ऑफ के बाद, अलाट ऑफ के बाद जब काउंटेबल नाउन होगा तो ये जो काउंटेबल नाउन होगा, ये काउंटेबल नाउन गाइज प्लूरल होगा, तो यहाँ पे वर्ब क्या होगी, यहाँ पे वर्ब प्लूरल होगी और प्लूरल है भी, तो फिर आपका पता है यहाँ पे डी है, नो एरर है, कोई भी एरर नहीं है। क्लियर हुआ? क्लियर हो गया तो जी वाई Ghanshyam Singh एस, नहीं है तो जी एन गाइज, उसे क्लियर हो गया होगा। चलिए यहाँ पे गाइज क्या करेंगे, मैं आपकी टाइमिंग स्टार्ट कर दे रहा हूँ। A lot of people goes to America every year, ये पार्ट सी है, नो एरर पार्ट डी है गाइज। बहुत सिंपल है, बहुत सिंपल है, फिफ्टीन सेकेंड से ज़्यादा की टाइम नहीं मिलेगी। चलिए चलिए गाइज डन करिए, डन करिए गाइज, डन करिए, yes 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 guys, फटाफट डन करिए, ज़्यादा टाइम आपको नहीं मिलने वाला guys. Yes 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 guys hurry up, yes yes yes. जानते हैं guys a lot of, a lot of के बाद जब काउंट, पीपल तो काउंटेबल नाउन है ना, तो फिर इसका मतलब आपका जो Subject है गाइज, आपका जो Subject है इसका नंबर क्या है, प्लूरल है, तो ये जो वर्ब है इसका नंबर भी क्या होना चाहिए, प्लूरल होना चाहिए। अभी है क्या सिंगुलर गाइज? वर्ब में जब आप वर्ब में एस ऐड करते हो, ई एस ऐड करते हो या आई ई एस ऐड करते हो तो वर्ब सिंगुलर हो जाती है ना, ये सिंगुलर है, इसका मतलब आपको गोज को रिप्लेस करना पड़ेगा। गोज को किससे गाइज, गो से रिप्लेस करेंगे, इसका मतलब पार्ट बी में एरर है, गोज को क्या कर देंगे, गो कर देंगे तो राइट है, डन। अच्छा आपकी क्या करेंगे इस, यहाँ पे देखिए एक और क्वेश्चन है, a lot of person part A go to America every year. अब तो गो हो गया, अब तो राइट है क्या, नो एरर लेंगे, नो एरर लेंगे, हाँ फटाफट बताइए, नो एरर लेंगे आप, ऑप्शन डी लेंगे कि अभी भी किसी पार्ट में एरर है? Yes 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 yes, comment box में कमेंट बॉक्स में सभी बच्चे बताएंगे इस क्या लेने वाले हैं। चलिए स्टार्ट करिए। Yes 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 yes. Guys जानते हैं क्या करेंगे आप? मैं आपको बता दूं, ए लॉट ऑफ के बाद ये जो नाउन है ये प्लूरल होना चाहिए। अभी है क्या, ये सिंगुलर है। अभी गाइज पता है ये सिंगुलर है, तो इसको आपको क्या करना पड़ेगा, प्लूरल करना पड़ेगा। तो प्लूरल करने के लिए पता है, या तो पर्सन्स कर दो या तो पीपल कर दो, या तो गाइज आप पीपल कर दो या तो पर्सन्स कर दो। ये तो ठीक है, वर्ब ठीक है, ये, ये आपको यहाँ पे सही करना पड़ेगा। या तो पर्सन में एस लगा दो और या तो पीपल कर दो। क्लियर हुआ? पार्ट ए में एरर है, पर्सन को रिप्लेस करना पड़ेगा पर्सन से, या पीपल भी कर सकते हैं तो भी ठीक है। क्लियर? अगर गाइस क्लियर है तो जी वाई, नहीं क्लियर है तो G N Ghanshyam Singh no comment box में। और गाइस जानते हैं सभी बच्चे सेशन को लाइक और शेयर जरूर कर देंगे। जिन बच्चों ने सेशन को लाइक और शेयर नहीं किया है, लाइक और शेयर जरूर कर देंगे, ठीक है। चलिए, और मैं थोड़ा सा क्लास का ये यहाँ पे इन्फॉर्मेशन दूंगा। डेली थ्री लाइव क्लासेज है guys, daily three free live classes हैं। और ये मेरा code S P G H A N, जब आप Unacademy का ऐप इंस्टॉल करें ये कोड आप जरूर यूज करेंगे। पहला class ten thirty A M YouTube पर है। चैनल का नाम क्या है, Compulsory English by Ghanshyam Singh. इस चैनल को आप टाइप करेंगे वहाँ पे ये क्लास आपको मिलेगा। और गाइस सेकेंड जो क्लास है ना, सेकेंड जो क्लास है ये ट्वेल्व पी एम पर Unacademy पर है, ये ट्वेल्व पी एम पर होगा। और जो, हाँ, हाँ सेकेंड क्लास, और जो थर्ड क्लास होगा, थर्ड क्लास तीसरा क्लास हाफ एन आवर का वोकेबुलरी, ये M C Qs on English by Ghanshyam Singh, ये तीसरा क्लास होगा, ये थ्री पी एम पर होगा, हाफ एन आवर का होगा, ये वोकैब का क्लास होगा। तो यहाँ पे और आप समझ लीजिए, ये अगर आपको अपनी वोकेबुलरी बूस्ट करनी है तो ये थ्री पी एम पर क्लास ये लाइव होगा वोकैब का, M C Qs on English by Ghanshyam Singh, ये यूट्यूब का चैनल का नाम है गाइस। इसमें हम लोग antonyms, synonyms, homophones, one word substitution सीखते हैं गाइस। और जानते हैं ये ओवरऑल नाइन्टी मार्क्स है गाइस, हाफ एन आवर का सेशन नब्बे मार्क आपका कवर करता है। तो सभी बच्चे थ्री पी एम को लाइव रहेंगे। अच्छा, सिंथेसिस तो आपको पता है आज स्टार्ट होने वाला कितने बजे, ये गाइज आज स्टार्ट होगा बारह बजे, twelve to three P M, आज दोपहर बारह बजे से तीन बजे तक चलेगा। ये पहला क्लास होगा, टू डे स्टार्ट हो रहा है, सभी बच्चे ज्वाइन करेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है ये ग्रामर के पॉइंट ऑफ व्यू से। ग्रामर में तो क्वेश्चन आएगा ही आएगा। फिर हमारा एस्से में हम लोग क्लियर करते हैं, प्रेसी राइटिंग में भी इसका यूज होता है गाइस, ठीक है। और जो बच्चे नए हैं Unacademy पर क्लास है गाइस, तो Unacademy का ऐप आपको इंस्टॉल करना होगा। इंस्टॉल करते समय आपसे कोड मांगा जाएगा, S P G H A N code का आप जरूर यूज करें। और मुझे Ghanshyam Singh को upsc CSE में जाकर गाइस फॉलो कर देंगे, ये क्लास आपको मिल जाएगा। टेंस का महाकुंभ, tense A to Z for all exams, ये टेन टू फोर इस संडे को, इस संडे को चलेगा ये लाइव क्लास Unacademy पर है। जो बच्चे ऐप इंस्टॉल नहीं किए हैं प्ले स्टोर में जाके ऐप इंस्टॉल कर लेंगे और कोड मांगा जाएगा तो S P G H A N code use करें ताकि मुझसे भी आप डायरेक्टली जुड़ पाएंगे। ये कोड आप जरूर यूज करें, ठीक है। और upsc CSE में जाके Ghanshyam Singh को सर्च करके फॉलो कर लेंगे, क्लास की नोटिफिकेशन आपको मिलेगी। और ये कम्बैट वाला तो मैंने बता दिया गया, बिल्कुल फ्री है।
ये जो दो most competitive gamified UPSC CSE battle जो होने वाला है इस संडे को नहीं होगा, अगले 20 तारीख को होगा। तो उसमें ये बिल्कुल फ्री है, सभी बच्चे पार्टिसिपेट कर सकते हैं, इसमें कोई चार्ज नहीं है। ये कोड आप ज़रूर यूज करें जब लॉगिन या आप ऐप आप इंस्टॉल करें, S P G H N, ये कोड आप ज़रूर यूज करें। इसमें गाइस जानते हैं फोर प्राइज है, फोर प्राइजेज हैं, वन टू थ्री फोर, और जो फर्स्ट प्राइज है वो रुपीज़ वन लाख वर्थ की प्राइस है गाइस। ये आपके सामने दिख रहा है एप्पल मैकबुक एयर है, ये फर्स्ट प्राइज है। सेकेंड प्राइज आपके सामने दिख रहा है एप्पल आईपैड मिनी है। थर्ड प्राइज आपके सामने है एप्पल का एयरपोर्ट्स है गाइस ये। और फोर्थ प्राइज में हंड्रेड टॉप रैंकर्स होंगे जिनको वन थाउजेंड रुपीज़ का अमेजान का ये गिफ्ट वाउचर मिलने वाला गाइस। प्रोसेस क्या है, अगर आपने ऐप इंस्टॉल नहीं किया है तो आप Unacademy का ऐप इंस्टॉल कर लीजिए, लर्निंग ऐप। वहाँ पे आपको कोड मांगा जाएगा, S P G N, S P G H A N code का यूज करिए। अच्छा, ऐप इंस्टॉल हो गया, अब आपको क्या करना है, या जिन बच्चों का ऐप इंस्टॉल है पहले से वो भी अब इसमें आ गए, जिनका नहीं था वो भी इंस्टॉल कर लिए। अब आपको क्या करना है, Unacademy के, Unacademy की upsc CSE में जाएंगे आप, upsc CSE टाइप करिए, वहाँ आपको Unacademy कम्बैट वो दिखाई देगा, नहीं दिखाई देगा थोड़ा स्क्रॉल कर लेना, वो दिखाई दे सेलेक्ट कर लेंगे। सेलेक्ट करने के बाद आप जब लॉगिन करना तो फिर ये S P G H N code आप एंटर करिए, आप लॉगिन हो जाएंगे। फिर आपका वो शो करने लगेगा कि एग्जाम कितने बजे है, जैसे एग्जाम स्टार्ट होगा आपको शो करने लगेगा, आप आंसर दे सकते हैं। इसमें होगा क्या, टेस्ट प्रोसेस क्या है, कंप्लीट upsc CSE GS होगा, कंप्लीट upsc CSE GS होगा। टोटल नंबर आप जो क्वेश्चन होंगे सिक्सटी होंगे, ये जीएस ही होगा, प्री का एमसीक्यूज होंगे, सभी क्वेश्चन एमसीक्यूज होने वाले हैं और ये सिक्सटी क्वेश्चन होगा गाइस, है ना। सिक्स राउंड, टेन टेन क्वेश्चन के सिक्स राउंड चलेंगे, ड्यूरेशन है फोर्टी फाइव मिनट और अटेम्प्ट ऑल द क्वेश्चन, सभी क्वेश्चन करने हैं, लेकिन कब, जब आपको सभी आ रहे हो। अगर सभी नहीं आ रहा तो मत करिए, सभी जो आ रहा वही करिए, क्योंकि नेगेटिव मार्किंग भी है और आपका ना लाइव रैंकिंग दिखाएगा कि ऑल ओवर इंडिया में आपकी रैंकिंग क्या है। तो जब आप लॉगिन या एनरोल करें, ये code S P G H A N आप जरूर यूज करेंगे। यहाँ हम देख पा रहे हैं स्ट्रेटजी क्या है, जानते हैं, don't play hit and miss, तीर तुक्का मत खेलिए, बिकॉज नेगेटिव स्कोर है, नेगेटिव मार्किंग चलेगी, एक आपका गलत होगा आपकी रैंकिंग बहुत ज़्यादा नीचे आएगी। तो ये स्ट्रेटजी है कि हिट प्ले मतलब हिट एंड मिस, तीर तुक्का मत लगाइए, नहीं, जो राइट आता है उसी को करिए। और गाइस इसमें आईपीएस और आईआरएस जो बच्चे हैं, ये बच्चे भी पार्टिसिपेट कर रहे हैं, तो कंपटीशन तगड़ा है। जो बच्चे टॉप रैंकर्स होने वाले हैं 2021 के सीएससी के, वो बच्चे भी हैं, और भी जो फ्रेशर बच्चे भी हैं। तो ओवरऑल गाइस कंपटीशन तगड़ा है। ये मेरा कोड ज़रूर आप यूज करें, S P G H N जब आप लॉगिन करें। और गाइस पता है, अगर आप प्राइज नहीं जीत पाते तो क्या मिलेगा? पहली बात तो ये, ये जो कम्बैट है बिल्कुल फ्री है, कोई चार्ज नहीं, कोई कॉस्ट नहीं गाइस, है ना। ऑल ओवर इंडिया में आपकी रैंकिंग पता चलेगी प्री में कि आपकी रैंकिंग कहाँ, प्री का जो जीएस होगा।
सी सेट नहीं गई, जी एस का रैंकिंग पता चलेगी। एग्जाम को आपको यूज टू हो जाएंगे एग्जाम दे दे के कि आपको कैसे फेस करना होता है। प्री की जो जीएस उसका फुल प्रिपरेशन ऑलमोस्ट हो जाएगा। जो क्वेश्चन नहीं होगा उसका रिकॉर्डेड वीडियो सोल्यूशन आपको प्रोवाइड किया जाएगा। ये अगर आप विनर नहीं भी बनते हैं तब भी एक बेनिफिट है गाइज। और जब भी आप इंस्टॉल करें ऐप तो S P G H A N आप ज़रूर यूज करें मेरा कोड। और गाइज टेंस का महाकुंभ, टेंस ए टू जेड सभी एग्जाम के लिए ये ten to guys ten to four P M इस संडे को चलेगा, Unacademy के लर्निंग ऐप पर है। तो अगर ये क्लास आपको फ्री चाहिए तो S P G H A N code का आप ज़रूर यूज करें जब आप ऐप इंस्टॉल करें तब। और सिंथेसिस सभी एग्जाम के लिए गाइज आज स्टार्ट होने वाली है twelve to three P M और ये मेरा code S P G H A N आप ज़रूर यूज करें। Ghanshyam Singh को ये U P S C C S C में जाके सर्च करके फॉलो कर लेंगे, ये क्लास मिल जाएगा। अब गाइज पता है अगर आप ना सी एस सी को लेकर डिटरमाइंड है, आपका ड्रीम है कि मुझे सी एस सी क्रैक करना है, तो आपका ड्रीम सत्य हो सकता है, आप सी एस सी क्रैक कर सकते हैं। लेकिन उसके लिए आपको गाइस Subscription लेना पड़ता है, जिसके दो तरीके, एक तो प्लस है। तो गाइस प्लस में जानते हैं, प्लस जो है इसमें जो ट्वेल्व मंथ की फ़ी है forty four thousand five hundred fifty rupees guys, twenty four month की जो फ़ी है sixty four thousand eight hundred है। और ये फ़ी क्या है, टेन परसेंट डिस्काउंट के बाद है। डिस्काउंट आपको कम मिलता है, जब Ghanshyam कोड आप यूज करेंगे आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा। साथ ही साथ आप मुझसे डायरेक्टली जुड़ पाएंगे। तो मेरा जो एक्सपीरियंस है ट्वेंटी सेवन ईयर्स का, आपके सिलेक्शन में बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाला है। तो जब तो आप जब भी Subscription लें, आप मेरा कोड Ghanshyam आप ज़रूर यूज करेंगे। सेकंड आप देख रहे हैं आइकॉनिक है। आइकॉनिक Subscription में क्या है, आइकॉनिक में इसमें क्या है कि आइकॉनिक आपको एक टीम मिलती है। तो इस टीम के जो मेंबर हैं ऑलरेडी कुछ मेंबर वो गाइस जानते हैं सी एस सी के टॉप रैंकर्स रह चुके हैं। कुछ मेंबर क्या है गाइस सी एस सी क्वालिफाइड हैं, कुछ मेंबर क्या है सी एस सी के जो subject हैं इसमें बहुत एक्सपर्ट हैं। ये आपकी टीम होगी, ये टीम ट्वेंटी फोर इंटू सेवन मतलब डेली आपके साथ काम करेगी। ये बताएगी कि स्ट्रेटजी क्या है, ऑर्गेनाइज्ड वे क्या है प्रिपरेशन का। ये जब बताएगी आपको ना तो पता पहला बेनिफिट क्या होगा, टू टू थ्री ईयर्स जो हमारा इधर उधर भटकने में वेस्ट हो जाता है ये नहीं होगा। जो सिलेक्शन दो से तीन साल बाद होने वाले हैं वो दो से तीन साल पहले हो सकते हैं। जो सिलेक्शन नहीं होने वाले हैं, कम मार्जिन से रह जाते हैं, वो सिलेक्शन भी हो सकते हैं। लेकिन उसके लिए गाइज आपको आइकॉनिक Subscription लेना पड़ता है। इसकी ट्वेल्व मंथ की जो फ़ी है sixty two thousand five hundred fifty rupees guys. Twenty four month की जो फ़ी है नाइन्टी सिक्स थाउजेंड थ्री हंड्रेड है। थर्टी सिक्स मंथ की जो फ़ी है one lakh twenty six thousand nine hundred है। और ये फ़ी क्या है, टेन परसेंट डिस्काउंट के बाद है। डिस्काउंट आपको कम मिलेगा, जब Ghanshyam कोड यूज करेंगे आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा। साथ ही साथ मुझसे डायरेक्टली जुड़ने का मौका मिलेगा। तो मेरा जो एक्सपीरियंस है ट्वेंटी सेवन ईयर्स का, आपके सिलेक्शन में बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाला है। और जानते हैं इसमें क्या है, ये जो आइकॉनिक सब, Subscription है आपको टॉप रैंकर्स बना सकता है, आपको फर्स्ट अटेम्प्ट में क्लियर करा सकता है और आपका जो सिलेक्शन ऑलमोस्ट 100% डन कर सकता है। लेकिन इसके लिए आपको गाइस आइकॉनिक Subscription लेना पड़ता है। Subscription जब भी मिले मेरा कोड Ghanshyam आप जरूर यूज करेंगे। तो यहाँ पर आज हम लोग सेशन गाइस फिनिश करते हैं और अभी तुरंत Unacademy पर 12 पीएम पर सिंथेसिस का नया सेशन एकदम लाइव होगा, सभी बच्चे लाइव मिलेंगे। Thank you for watching and supporting. Session को लाइक और शेयर जरूर कर देंगे, सभी बच्चे सेशन को लाइक और शेयर जरूर कर देंगे। Thank you for watching and supporting. मिलते हैं तुरंत Unacademy पर guys. Thank you, thank you very much.